चलिए जी, सभी को जय माता दी। कैसे हैं आप सभी लोग? आवाज आ रही है?
आ रही।
आ रही है सर।
जी जी, जिन जिन को क्वेश्चन पूछने हैं, जो जो डाउट्स हैं, एक तो एक तो तरीका वही रखें, अपने कैमरेज कोशिश करें ऑन रखने की, और अपना सिस्टम में हैंड रेज कर लें, तो मैं वन बाय वन आप लोगों के क्वेश्चंस ले लेता हूं और क्वेश्चंस लेके हम लोग आगे बढ़ते हैं।
आ रही सर।
ठीक है तेज, मेरा वो इलेक्ट्रॉनिक पेन है यहीं पे। यार, छेड़ते क्यों तुम लोग? लेट रखना होता तुम लोगों ने मेरे लिए। है अभी तो मैं कल परसों तो कर रहा था किसी के साथ डिस्कशन।
पेन यहीं रखा था इसके ऊपर ही, पापा के लैपटॉप के बिल्कुल सामने।
दे रहा, मिल गया, दे रहा, thank you. जय माता दी।
जय माता दी सर, जय माता।
चलिए जी, आप लोगों को थोड़ी सी कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। मेरा देखिए पर्पज़ ये था, मैंने फ्री वर्कशॉप की सीरीज़ भी चलाई थी और इवन आप लोगों में से कुछ लोग मेरे साथ जुड़े भी हुए हैं जो मेरे कोर्सेज कर रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट। और मेरा एक पर्पज़ ये रहा हमेशा ना कि jyotish, जैसे आप में से कई लोगों ने पहले सुना होगा या बता देता हूँ, मेरे, मेरी जो टोटल इनकम है ना, उस इनकम का 15%, maximum 15 to 20% is contribution from teaching. Teaching से बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन नहीं है, बट मेरा पर्पस हमेशा ये रहा टीचिंग करने का कि ये ज्ञान सही हाथों में जाए। आप आज की डेट में देखना, जैसे मनदीप बागा जी हैं, एक बार इन्होंने मुझसे कंसल्टेशन की थी तो इनसे मेरी बात हो रही थी, he was very hurted और इनको बड़ा एस्ट्रोलॉजर्स के बारे में बुरा लग रहा था। एक बार कोई और भी बंदा एस्ट्रोलॉजर्स के बारे में बता रहा था कि जी कंसल्टेशन ले लेते हैं, पैसे आ जाते हैं, फिर उसके बाद फ़ोन भी नहीं उठाते। मेरे साथ तो ऐसी दिक्कत कभी नहीं आई होगी आप लोगों ने जिन्होंने भी मेरे साथ जो टच में रहे हैं। देखिए ये ना बड़ी ही, जिसे कहते हैं it is gem of India, बहुत दुर्लभ विद्या है और ये धीरे धीरे खत्म होती जा रही थी। आज की डेट में आप देखोगे हजारों एस्ट्रोलॉजर्स ऐसे हैं जो पढ़ाते हैं jyotish, बट 95% या मोर देन 95% ऐसे लोग हैं जिन्हें खुद नहीं आता। ठीक है, कुछ लोगों ने कोर्स की फीस इतनी ज़्यादा रख रखी है कि वहाँ मतलब कंस्टेंट्स ही सारे क्रॉस हो जाते हैं, वहाँ बंदा कर ही नहीं पाता। तो एक जो पर्पस है कि ये विद्या जीवित रहे, मैंने ये विद्या अपने दादाजी से ली थी और मेरे दादाजी ने यही चीज़ मुझे सिखाई थी कि यार ये विद्या जिंदा रहनी चाहिए। jyotish की जो स्टार्टिंग हुई थी वो भी महर्षि भृगु ने इसी तरह तरीके से की थी। महर्षि भृगु और ब्रह्मा जी अपने पिता के पास गए थे, ब्रह्मा जी के पास। ब्रह्मा जी के पास जाके बोला उन्होंने कि जी पापा आपने कैसी दुनिया बनाई है, थोड़े से अपने शब्दों में बोल रहा हूँ मैं, जहाँ लोग आधे से ज़्यादा लोग तो दुखी रहते हैं। देखा है ना इस मृत्यु लोक में मैक्सिमम लोग दुखी रहते हैं। मनीषा जी, पारस शर्मा जी एग्रीड और नॉट? रहते हैं ना यहाँ लोग, देवकांत गुप्ता जी।
Yes sir.
तो उन्होंने कहा, तो ब्रह्मा जी ने कहा भाई मेरी सृष्टि में तो सुख और दुख दोनों एक ही सिक्के के पहलू हैं, तो पहलू और ये तो चलेगा।
Yes sir, yes.
तो ये सेड नहीं, अगर पापा आपके इसमें ऐसा चलता है तो मैं एक ऐसी विद्या बनाऊंगा जिससे हम लोगों के दुखों को, कष्टों को दूर कर सकें। तो एक बड़ा पवित्र फील्ड है, लोगों तक इसकी बेसिक जानकारी पहुंचे, इसीलिए मेरे पास जो 27 वीडियोस की सीरीज थी मैंने वो डाली है। ठीक है, कोशिश करूंगा, जैसे आप लोगों ने, कुछ लोगों ने अभी मेरा वास्तु का कोर्स ज्वाइन किया है, जैसे मनीषा तानपुरे जी, आप ही हैं या कोई और है मनीषा जी उसमें?
Yes sir, मैं ही हूँ, मैं ही हूँ।
हाँ, एक्चुअली एक ही क्लास हुई है ना, तो अभी ज़्यादा फेमिलियर नहीं हुआ हूँ आपसे, पहले कभी था, तो उसमें काफ़ी लोगों ने ज्वाइन किया, तो उसमें भी आप लोगों ने देखा होगा। दिलबाग जी अनम्यूट करेंगे, आपने देखा होगा मेरी कोर्स फीस वगैरह जो है वो कोर्स फीस जो मैंने रखी है वो ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल रखी है उसकी, ठीक है, कंटेंट अगर आप कंपेयर देखो वन परसेंट भी नहीं है, बिल्कुल सही बोल रहे हो सर।
जी सर। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। वन वन परसेंट भी नहीं है सर।
मार्केट में आपको ऐसे लोग भी मिलेंगे जो आपको ग्यारह सौ रुपये में भी कोर्स करा रहे होंगे, पाँच सौ में भी करा रहे होंगे, बट कंटेंट कंपेयर करना चाहिए। ठीक है, तो मेरा पर्पस वही है कि विद्या सबके पास जाए। जो लोग मेरे से पहले से उनको पता है कि आज की मेरी ये क्लास होती है इस टाइम पे, बट मैंने उस क्लास का शिफ्ट करके ये रखा है वर्कशॉप कि आप लोगों के जो क्वेश्चंस हैं, डाउट्स हैं, मैं वो ले सकूँ। ठीक है, मेरा नाम गौरव भारद्वाज है, आप ये सबको मेरे बारे में मैक्सिमम लोग जानते ही होंगे। और आप लोगों की कोई प्रश्न है, कोई डाउट्स हैं तो आप प्लीज़ पूछिए। निरुला जी, आपने सबसे पहले हैंड रेज किया था, उसके बाद दिलबाग जी आपके पास दोबारा आता हूँ, पहले उन्होंने हैंड रेज किया था सिस्टम में, उनसे हम एक बार पूछ लेते हैं।
जी सर, थैंक यू, जय माता दी।
जय माता दी, बताइए मैम प्लीज।
सर मेरा क्वेश्चन ये था कि जैसे जो लग्न होता है ना हमारी जन्म पत्रिका में, तो वो वो मतलब जैसे उसके ग्रह के अकॉर्डिंग अपन जब बिहेव नहीं करते हैं तो हमारे मतलब बाकी के घर और बाकी के ग्रह हमें मतलब उतना पॉजिटिव रिजल्ट नहीं देते हैं, मुझे ऐसे लगता है।
जी। हम्म हम्म।
तो आप बताओ, मेरा मतलब थोड़ा डाउट इसमें क्लियर।
ठीक है, देखिए मैं आपको एक छोटी सी चीज़ बताता हूँ। बेसिक नेचर हमारा उस लग्न के हिसाब से ही होता है, बट आपका क्वेश्चन ये था कि हम लग्न के हिसाब से अगर बिहेव नहीं कर रहे हैं तो आप इसमें ना एक साइंटिफिक तरीके से समझिए।
हम्म।
आप लोगों को जिनको मेरे बारे में पता है, जैसे अक्षय सिंगल जी, आप लोगों को नहीं पता, मैंने, मैं इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हूँ and I have done doctorate in astrology. हम साइंटिफिक बात करते हैं, लॉजिकल बात करता हूँ मैं, मैं फालतू की बात नहीं करता। आपने मेरी वीडियोस में भी देखा होगा, अगर आपने सारी वीडियोस देखी हैं तो। बेसिकली आप समझ के देखिए, <clears throat> यहाँ से सूर्य का डिस्टेंस कितना है निरूला जी?
लाखों किलोमीटर्स होगा, एग्जाम्पल। अब उस लाखों किलोमीटर्स में से किसी ने मेजरिंग टेप लेके तो नापा नहीं है नरेंद्र जी, कि मेजरिंग टेप लेके नापा हो सकता है दस हजार किलोमीटर आगे हो सकता है दस हजार किलोमीटर पीछे हो। सेम इंपैक्ट आपके डिफरेंट डिफरेंट एस्ट्रोलॉजर्स की परिभाषा में या उनकी गणना में भी आपको दिखता है। सेम चीजें आपको, सेम चीजें आपको, सेम चीजें आपको उसमें भी दिखती हैं आपके कि क्या आपका आ, कितने किलोमीटर्स दूर है, कितने किलोमीटर्स दूर नहीं है। सेम आपका जब चार्ट बनता है तो उसके साथ एक भाव चलित चार्ट भी होता है। एक रीजन तो ये होता है कि हम ग्रह के हिसाब से अपनी चीजें नहीं कर रहे हैं, वैसा रिजल्ट नहीं आ रहा है, तो भाव चलित में क्या पता वो प्लैनेट्स हिल रहे हों, लग्न भाव में ना हो। ठीक है।
अच्छा।
दूसरा निरुला जी, एक चीज ये भी हो सकती है कि समटाइम्स जो हमारा प्रोफेशन होता है, जिस उसके हम होते हैं, हम उसमें जिस चीज के लिए हम बने होते हैं बेसिकली, हम वो काम नहीं कर रहे होते हैं। मैं आपको आज एक छोटी सी चीज बोलूं, ईश्वर ने कोई भी जन्मपत्री खराब नहीं बनाई है, कोई भी जन्मपत्री खराब नहीं बनाई। एक सेकंड, मेरे फादर का कॉल आ रहा है, मैं एक बार कॉल ले लूं, दोबारा आ रहा है। हेलो, आवाज आ रही है मेरी जी?
हाँ जी।
ठीक है जी। तो वो एक फैक्टर होता है कि आप किसमें, मैं ये बता रहा था सॉरी, कि ईश्वर ने कोई भी आपका, कोई भी आपका काम ऐसा नहीं किया है, कोई भी जन्मपत्री ऐसी नहीं है जो खराब बनाई हो। अपने प्रोफेशन के हिसाब से, अपने जिस चीज के हिसाब से सब एकदम से सही है, सब एकदम से सही हर बंदे की बनाई है। बस ये होता है कि हम लोग ना उस प्रोफेशन को छोड़ के कई बार दूसरे प्रोफेशन में आ जाते हैं जो हमें सूट नहीं कर रहा होता है, वहां चीजें थोड़ी सी एबनॉर्मल हो सकती हैं, अदरवाइज तो सब कुछ एकदम सही होता है, कोई दिक्कत ही नहीं होती। ठीक है
और एक
निरोज जी, क्लियर, क्लियर हुआ आपका पॉइंट? नहीं हुआ?
हाँ, हो गया।
मैंने आपको दोनों एंगल बताए हैं, ठीक है, वो डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस हो सकती हैं। जी बताइए। दो
एक एक क्वेश्चन और था, जैसे ना मतलब जब भी
दस पूछो, आपको किसी को भी ना क्वेश्चन जो मन में आ रहा है वो पूछ लीजिए, क्वेश्चंस की वो मत कीजिए, बस तरीका वही रखिए, सिस्टम में हैंड रेज कीजिए, सिस्टम के थ्रू ही मैं वन बाय वन आऊंगा।
कि जैसे ना कि ट्वेल्थ हाउस के बारे में भी मतलब जब भी ऐसे देखा जाता है तो मतलब ऐसे ऐसे डराते जाना है कि भाई ट्वेल्थ हाउस में इतने ग्रह बैठे हैं, जैसे इतने सारे बैठे हैं, तो मतलब ये क्या ट्वेल्थ हाउस डराने वाला घर है क्या?
नहीं, मैं ट्वेल्थ हाउस के बारे में भी आपको बता देता हूँ। ट्वेल्थ हाउस आपके शैया सुख के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ट्वेल्थ हाउस आपके खर्चे के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। जो मेनली चीजें आती हैं ट्वेल्थ हाउस का नाम लेते ही माइंड में आती है खर्चा, खर्चा, खर्चा।
अब आप एक चीज सोच के देखना, मैं आपको ऐसी ऐसी जन्मपत्रियां देखो, इसीलिए मैं कहता हूं कि मैंने बहुत सारी कोशिश की है ज्ञान आपको देने की। अगर मैं निरूला जी एक एडवांस लेवल की बात करूं ना, तो वहां मैं इस चीज को पढ़ाता हूं। ट्वेल्थ हाउस का एक्टिवेटेड होना बहुत जरूरी है आपके जीवन में। अगर ट्वेल्थ हाउस आपका एक्टिवेटेड नहीं है तो जीवन में काफी आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। ट्वेल्थ हाउस एक ऐसा हाउस है जो खर्चे का होता है। दिलबाग जी, आपने अगर छोटा सा एस्ट्रोलॉजी का भी ऑफिस खोलना है तो आपको उससे पहले क्या करना पड़ेगा? खर्चा करना पड़ेगा, थोड़ा सा नहीं करना पड़ेगा? दिलबाग जी, अगर आपको ज्योतिष सीखना है तो उसके लिए थोड़ा खर्चा करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा?
जी। Yes sir, yes sir.
ऐसा कौन सा काम है जो नहीं होता? नरेंद्र जी, आपको अगर खाना खाना है तो खर्चा करना पड़ेगा ना। ये ट्वेल्थ हाउस की क्वालिटी है। मैं आपको ऐसे ऐसे चार्ट दिखाऊंगा जो चार्ट एक्सट्रीम लेवल पे गुड हैं, बिल्कुल एक्सट्रीमली लेवल पे गुड हैं। बट जब हम ज्योतिष में उनका एक एडवांस पार्ट पढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि उनका बारहवां हाउस सोया हुआ है। एक सोए हुए घर का कॉन्सेप्ट आता है कि बारहवां हाउस उनका एक्टिवेटेड नहीं है।
ओके।
तो बारहवां हाउस तो मैं कह रहा हूं बहुत ज्यादा जरूरी है एक्टिवेटेड होना। मेरे पास, मैं नाम नहीं लूंगा क्योंकि अब आजकल कुछ कई बार ये होता है कि रिकॉर्डिंग्स ना यूट्यूब पे भी डाल दी जाती हैं। मेरा ही एक स्टूडेंट स्टार्टिंग के टाइम पे, और उसकी चा, उसका chart one of the best chart Narendra ji. अब वो one of the best chart में वो अपने परिवार में सबसे अच्छा तो कर रहा था, he was doing very well, अपने परिवार में सबसे अच्छा कर रहा था वो। बट अपने परिवार में अच्छा करने के बाद भी उसकी कोई बहुत ज्यादा सिचुएशन अच्छी नहीं थी। पचास साठ हजार रुपए की सैलरी थी आज के टाइम में। पचास साठ हजार बहुत ज्यादा नहीं है गुड़गांव जैसे शहर में जहां एक्सपेंसेस बहुत ज्यादा होते हैं। तो जब ऐसी सिचुएशन आई उसकी, तो उससे यही बात उसने उसने कहा कि सर मैं उठ क्यों नहीं रहा हूं, मैंने तो पत्री देखनी भी सीख ली और बाकी लोगों की प्रेडिक्शन बहुत अच्छी आती है, मेरी प्रेडिक्शन बहुत अच्छी नहीं आती जब मैं अपना चार्ट देखता हूं। तो जो लोग बारहवें हाउस को गलत बताते हैं, मैं ये कहूंगा, देखिए निरूला जी क्या होता है, एक लेवल होता है। आप सारे लोग ना एक तो कैमरेज ऑन रखें, कैमरेज प्लीज सारे लोग ऑन रखें प्लीज। मेरा मतलब मेरे को अच्छा नहीं लगता जब कैमरेज ऑफ होते हैं, तो ऐसा लगता है कि जैसे मैं अकेला बोले जा रहा हूं और आप लोग सुन भी नहीं रहे हो। ठीक है निरूला जी, एक लेवल होता है।
हाँ जी।
रुपिंदर जी, जो बच्चा दसवीं पास है, पूजा सिंघल जी, वो भी अपने आप को पढ़ा लिखा बोलेगा। अशोक जी, गलत बोल रहा हूं? जो बारहवीं पास है वो भी पढ़ा लिखा बोलेगा, जो ग्रेजुएट है वो भी पढ़ा लिखा बोलेगा, और जो टॉप लेवल पे वो भी पढ़ा लिखा बोलेगा। ज्योतिष का दुर्भाग्य ये है कि जिसने दसवीं तक का अगर एक लेवल समझे ना, वो भी कर लिया तो वो भी अपने आप को बहुत बड़ा तुर्रम खान समझता है कि बहुत बड़ा बन गया तो, और वो ज्ञान बांटने लग जाता है।
आपसे ना मैं किसी से बात करूंगा ना रॉकेट साइंस के बारे में, देवकांत गुप्ता जी गलत तो नहीं बोल रहा हूँ? मैं आपसे रॉकेट साइंस की बात करूंगा, आप कहोगे सर मुझे ना रॉकेट साइंस की पता नहीं है मेरे को बिल्कुल भी, कैसे चलती है, कैसे रॉकेट उड़ाया जाता है, मिसाइल मैंने हमारे एपीजे अब्दुल कलाम जी ने कैसे रॉकेट उड़ाए, हमें मुझे नहीं पता। बट jyotish के बारे में जहां किसी भी व्यक्ति को थोड़ा सा भी ज्ञान होगा, jyotish के बारे में जहां व्यक्ति को थोड़ा सा भी ज्ञान होगा तो वो अपना ज्ञान बांटने लग जाएगा, वो अपनी चीजें शेयर करने लग जाएगा। ये jyotish का दुर्भाग्य होता है बहुत बड़े वाला, ठीक है, ये jyotish का दुर्भाग्य होता है, ठीक है। निरुला जी, निरुला जी कोशिश मतलब समझ में आया, मैं आपके क्वेश्चन का आंसर दे पाया?
जी जी सर।
जी, और कोई क्वेश्चन है आपका?
नहीं, अभी यही है।
ठीक है, बाद में हो तो बाद में भी मैं अवेलेबल हूँ, डोंट वरी, घबराइए नहीं, ठीक है। दिलबाग जी आप कुछ पूछना चाह रहे थे?
नमस्कार सर, नमस्कार।
नमस्कार। और किसी का भी अगर कोई क्वेश्चन है ना प्लीज वो सिस्टम में हैंड रेज रखे ना।
सर मेरा क्वेश्चन ये है कि जैसे आपने उसमें कोऑर्डिनेट्स में एक राकेश बताया था, तो वो मेरे को समझ नहीं आई भाई राकेश क्या है?
हाँ जी, राहु केतु शनि, राहु नहीं, नहीं, राहु केतु शनि, एक्चुअली वो याद करने का तरीका होता है, राहु केतु शनि,
अच्छा। अच्छा जी।
तो उसकी शॉर्ट फॉर्म होती है राकेश। वो शायद मैं उसमें एक्सप्लेन नहीं कर पाया हूँ या लोगों को पता होगा, या कई बार क्या होता है कि जैसे ना सिस्टम वगैरह में रिकॉर्डिंग में कुछ हुआ तो वो पॉइंट म्यूट हो गया होगा, ठीक है।
हाँ जी। जी।
एक जगह मेरा स्लिप टंग भी हुआ है, उसका मेरे को कई लोगों ने बताया, मैंने बृहस्पति की दृष्टि गलत बताई है उसमें, तो लोग कहते हैं कि आपने दृष्टि गलत बताई है, मैंने कहा भाई गलत बताई है, एक्चुअली मैं मार्स की बता रहा था तो स्लिप टंग हो गया थोड़ा सा उस टाइम पे, कोई बात नहीं, इतना बड़ा जब पूरा कोर्स करते हैं तो मैं इसको ज्यादा वो नहीं मानता, ठीक है।
जी। दूसरा क्वेश्चन सर ये है कि आपने उसमें बताया था ना मून
स्लिप टंग, स्लिप टंग दिलबाग जी, स्लिप टंग सबका होता है ना, नरेंद्र, अरे नरेंद्र मोदी जी का भी होता है और राहुल गांधी जी का भी होता है।
जी, जी, जी।
हेलो,
हाँ। जी, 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 जी।
ठीक है, वो बस जिसका आप दिखा के मार्केट में ज्यादा कर दोगे तो वो ज्यादा बोला जाता है, नहीं
<laughs> हाँ, ठीक है, बिल्कुल, जी, जी, जी।
ठीक है ना जी, तो वो हो जाता है। अच्छा, आप लोगों को मैं दिख रहा हूँ क्या?
हाँ जी, हाँ जी।
जी।
मुझे आप सारे लोग दिखने बंद हो गए एकदम से, पता नहीं क्या हो रहा है, कोई भी कुछ भी नहीं दिख रहा।
हाँ जी सर। न नेट नेट की प्रॉब्लम होगी।
नहीं नहीं, मुझे कुछ भी नहीं दिख रहा, मतलब बेसिकली।
<chuckles>
तेजस, तेजस एक मिनट आइए यार, कुछ हुआ है मेरे को कोई। दिलबाग जी आपको दोगों को दिख रहा हूं मैं?
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल जी।
Yes sir.
ओके ठीक, मुझे स्क्रीन पे क्या दिखाई दे रहा है और मुझे कोई भी नहीं दिख रहा, मेरी स्क्रीन पे ये आ गया एकदम से।
देख रहे हैं सर।
हाँ ये देखिए, यहाँ से मीटिंग भी चालू है,
ये क्या हो?
पता नहीं
एक बार दोबारा मीटिंग ज्वाइन करो।
मीटिंग ज्वाइन करने के लिए दोबारा व्हाट्सएप पहले ऑन करना पड़ेगा। चलिए आप क्वेश्चन पूछिए जी, मैं सुन तो पा ही रहा हूँ आपको, जिस, जिसका भी आप क्वेश्चन पूछिए।
हाँ जी। जी, जी। सर सर दूसरा क्वेश्चन मेरा ये है कि आपने उसमें
और मैं एक, एक सेकंड ना, एक सेकंड में दिलबाग जी
आ
हाँ जी।
आ गए, आप लोग आ गए, थैंक यू, थैंक गॉड, अब दिखने लग गए एकदम से।
यस, यस।
पूरा सिस्टम पता नहीं क्यों कुछ, कुछ भी नहीं दिख रहा था, पूरा क्लीन हो गया स्क्रीन।
राहु देवता कृपा करो।
सर दूसरा क्वेश्चन
हाँ जी, बताइए।
सर दूसरा क्वेश्चन ये है कि आपने वो जो मूंग दाल का उसमें बताया है, क्या मूंग की दाल जैसे हम रात को भिगोते हैं तो सुबह तक इतनी ज्यादा वो तो पक नहीं जाती ना, जैसे हल्की हो जाए कि वो कबूतर खा ले, तो हम उसका जो टूटा हुआ है, जैसे टूटी टूटी हुई आती है, दली जिसको बोलते हैं, वो भी दे सकते हैं?
जी। साबुत मूंग दाल लेनी है और पूरा टाइम अगर अगर ना, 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 साबुत मूंग दाल लेनी है, सुनो तो सही, साबुत मूंग दाल लेनी है।
हाँ नहीं लेनी साबुत ही है, जैसे छिलके समेत दली होती है। अच्छा जी, ठीक है।
आपको ऐसा लग रहा है वो नहीं हो रही तो थोड़ा ज़्यादा भिगो लो।
अच्छा।
और सुबह उसको पानी समेत कबूतरों को डालना है, घर में एक बूँद भी पानी का नहीं गिरना चाहिए।
हाँ नहीं नहीं वो तो ठीक है, जैसे वो पूरी
अगर पानी का एक बूँद भी गिर गया तो आप समझो जो जिस पर्पज़ के लिए हम करा रहे हैं वो पर्पज़ फ़ेल हो गया।
हम्म।
ठीक है?
जैसे वो इतनी ओ, प- प- पूरी तरह से फूलती नहीं है, जैसे ज्यादा हार्ड रहती है, तो क्या वो हार्ड खा सकेगा?
जी, जी।
ये मेरा पर...
नहीं सर, उसको फिर थोड़ा-सा ज़्यादा टाइम पहले भिगो लो, अगर ऐसी हार्ड रह जा रही है ना, मैंने 1-2 बार भिगोई है तो जल्दी में जनरली पक जाती है।
अच्छा।
अगर रह रही है तो थोड़ा ज़्यादा कर लो, किसी को वो जान नहीं जानी चाहिए, पता चला क उसके लिए जा रहे हो और वो हो जाए।
अच्छा। अच्छा हाँ बस बस ठीक है ठीक है।
ठीक है? वैसे आपको एक जनरली आपके नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, जहाँ ये उपाय हम करवा रहे होते हैं ना और जहाँ प्रॉब्लम ज़्यादा चल रही होती है, वहाँ शुरुआत में नरेंद्र जी जब हम डालते हैं ना तो कबूतर खाते ही नहीं है। स्वाति अंजन जी, शेखर शर्मा जी, जया परमार जी, दिया पुनिया जी, प्लीज कैमरा ऑन कीजिए।
क्या इसको थोड़ा गर्म भी कर सकते हैं सर? सर इसको गर्म भी कर सकते हैं?
एक्चुअली सर इसको गर्म वगैरह कर सकते हैं, बट ना ये एक प्लेनेट से रिलेटेड होती है और प्रोग्रामिंग करके कराई जाती है, तो हम इसमें फिर गर्म वाले लफड़े में पड़ते नहीं है।
अच्छा। अच्छा।
बस इसको यही है कि थोड़ा ज़्यादा भिगो लो।
ओके सर। ठीक है।
ठीक है, पानी थोड़ा कोसा सा जिसे कहते हैं ना गुनगुना सा ल्यूकवार्म, उस टाइप का ले लो,
हाँ जी। हाँ जी, पानी उस तरह का ले ले पहले।
उस तरह का ले, ठीक है।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
<clears throat>
सर एक और क्वेश्चन था, जैसे मैम ने अभी किया क्वेश्चन या मेरा भी है, ट्वेल्थ हाउस में जैसे हम कहते हैं कि ये फॉरेन का होता है, तो अगर ट्वेल्थ हाउस में और प्लेनेट बैठे हैं, जैसे मरकरी है, जुपिटर है, सन है, क्या वो फॉरेन में जाके प्लस इफेक्ट देंगे?
जी जी। हम्म हम्म।
जैसे हम यहाँ मानते हैं कि खराब देते हैं छह आठ बारह के।
बहुत, बहुत अच्छा इफेक्ट देंगे। अभी मैं एक्चुअली जो मेरा एडवांस का पार्ट है उसमें मैं ये चीज़ें कराता भी हूँ।
अच्छा।
मैं आपको एक लाइव एग्जांपल भी दिखाता हूँ बहुत से लोगों के, जो बच्चे, आप खुद भी देखना, आप तो वहाँ पंजाब से हो, पंजाब का तो मेरे ख्याल से समझो आधा पंजाब फॉरेन में रह रहा है, ठीक है ना।
हाँ जी।
पंजाब का या आप लोगों में से भी आजकल तो सभी के कोई ना कोई रिलेटिव्स वगैरह फॉरेन में रह रहे हैं। जो बच्चे यहाँ इंडिया में बहुत अच्छा नहीं कर रहे थे, ध्यान से सुनना, जो लोग इंडिया में बहुत अच्छा नहीं कर रहे थे, वंस दे मूव्ड आउट, जो बाहर फॉरेन चले गए, तो फॉरेन जाते ही आप देखो उनके रिजल्ट्स वगैरह उन्होंने सब एकदम से जो परफॉर्मेंस वगैरह सब अच्छे से देनी शुरू कर दी, सब बढ़िया से चलने लग गया उनका। ठीक है, तो वो उसका रीजन यही है कि उनका सब बढ़िया से चल रहा था कि जो ट्वेल्थ हाउस जो उनका यहाँ पे खर्चे करा रहा था, एक्सपेंसेस करा रहा था, कुछ गलत चीजों की तरफ बढ़ा रहा था, वो चीजें वहां पे जाके पॉजिटिव हो गई।
ठीक है।
ठीक है?
एक और एक और क्वेश्चन है सर, जैसे कि वहाँ बाहर की कंट्रियों में टाइम जोन चेंज हो जाता है,
जी। जी।
कि जैसे कि समर में टाइम जो है वो सपोज एक घंटे का फर्क आ जाता है इंडिया से, और विंटर में वो डेढ़ घंटे या ढाई घंटे का हो जाता है। उस टाइम में जिन बच्चों का वहां बर्थ होगा तो क्या उनके हमने टाइम तो वही वही लेना है ना, उसमें तो कोई डिफरेंस नहीं आएगा ना टाइम जोन में?
हम्म हम्म। थोड़ा सा एक कॉन्सेप्ट को समझाता हूँ साइंटिफिकली।
हाँ जी, हाँ जी।
देवकांत जी, सारे लोग ध्यान से प्लीज, जिन्हों के कैमरे होना ना यार, बार बार मत बुलवाओ यार, प्लीज कैमरे ऑन रखो, थोड़ा सा लगता है you are you all are participating. Sangeeta Bhole ji, Anu ji, Sanjeev Kapoor ji, Ram Kumar ji, ठीक है, मनीष पपनेजा जी, कैमरे ऑन रखिए। सपोज आप ये देखिए, आप अर्थ के किसी एक पोर्शन पे है, आप अर्थ है, उस अर्थ में आप कनाडा में हो, कनाडा नहीं कनाडा में हो, ठीक है, पंजाब में कनाडा बोलते हैं ना, कनाडा नहीं बोलते, तो आप कनाडा में हो। तो जिस समय पर आपका बर्थ हुआ है, जिस समय पर आपका बर्थ हुआ है, उस समय पर उस स्थान से बाकी ग्रहों की क्या पोजीशन है with respect to that place. जो बाकी ग्रहों की पोजीशन है उस पोजीशन के हिसाब से जिस समय पर आपका बर्थ होता है आपको एक तरह की पावर्स मिलती है। ध्यान से सुनना, आपको एक तरह की पावर्स मिलती है। अब वो ग्रह तो वहां पे रुके नहीं रहे नरेंद्र जी, वो तो मूविंग है, चलायमान है, दे ऑल आर मूविंग, सब घूम रहे हैं। अब वो जिस पोजीशन में घूम रहे हैं वहां से क्या इंपैक्ट आप पर डाल रहे हैं इस पोजीशन पे कि जो बंदे को पावर्स दी थी, ठीक है। तो इसमें अगर एक घंटा वगैरह दो घंटा जो भी वहां पे जिस भी जोन में टाइम बर्थ होगा, जो उनकी पोजीशन रहेगी जिस भी टाइम पे उनका बर्थ होगा, जो ग्रहों की उस समय की पोजीशन होगी वो इंपैक्ट डालेगी, वो ग्रहों की इंपैक्ट डालेगी, ठीक है।
टाइम जोन का कोई इफेक्ट नहीं डालेगी ना, जैसे वहां
कोई इंपैक्ट देखो टाइम जोन के हिसाब से ये हो सकता है आपकी पत्री चेंज होके बन जाए, बट ऐसा नहीं है कि कुछ मतलब लाइफ लॉन्ग फर्क पड़ेगा, या मतलब वहां बच्चे ज्यादा अच्छे पैदा होंगे या यहाँ कम, कम टैलेंटेड पैदा होंगे, ऐसा नहीं है।
नहीं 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 यहाँ की नहीं बात कर रहा हूँ, वहीं उन्हीं का ही टाइम जोन का एक घंटे का फर्क हो जाता है, उन्हीं का, एक ही सिटी का, सेम सिटी का।
कोई दिक्कत, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैंने आपको बताया ना, जो टाइम जोन का नहीं है, जो ग्रहों की पोजीशन है वो फर्क डालेगी। बाकी ग्रहों की जो बाकी नाइन, एट प्लैनेट्स हैं उनका, उनका क्या रहेगा, बाकी जो नाइन प्लैनेट्स हैं उनका क्या वो रहेगा,
ठीक है, ठीक ठीक है sir, thank you sir, thank you.
ठीक है, ठीक है। आ, मनीषा जी आपका क्या प्रश्न था? मनीषा तानपुरे जी, शर्मिला जी आपके पास अभी आते हैं, एक्चुअली मेरे को ध्यान नहीं रहा, मैंने मनीषा जी को बोला। बोलो मनीषा जी, क्या प्रश्न आपका?
ठीक है सर, अगर third house and eleventh house में कौन सा भी ग्रह नहीं है, ठीक है, थर्ड एंड इलेवेंथ में, तो जो आपने बताया था कि येलो एंड लाल कलर का जो धागा बांधना रहता है, तो कौन सा बांधे फिर, ऐसा अ, मेरा क्वेश्चन है।
hmm, हम्म, हम्म। बेटा इसमें दो चीजें आती हैं, एक तो थर्ड हाउस में कोई ग्रह नहीं है और इलेवेंथ हाउस में कोई नहीं है, तो red moly is best. But इसके साथ ना आपको ट्वेल्थ हाउस भी देखना होगा, ट्वेल्थ हाउस में क्या आ रहा है।
ओके। ओके, ट्वेल्थ हाउस में बुध एंड शुक्र है।
और ट्वेल्थ हाउस में बुध एंड शुक्र है। देखो दोनों के दोनों यहीं पे चीजें खराब हो जाती है ना, लाल बंधवा देते तुम, और पीला भी नहीं बांध सकते, दोनों पीले का भी दुश्मन है, है ना?
या <laughs>
है?
हाँ।
ठीक है, ऐसे में ना चांदी का कड़ा पहनो जोड़ वाला, ठीक है?
ओके। चांदी का कड़ा जोड़ वाला, okay. And one my question is कि जो मेरी पत्री थी, मतलब जो पहले मेरे मम्मी पापा ने बनवाई थी, सो जैसे जैसे मैंने एस्ट्रो सेज भी डाउनलोड किया, फिर uh, वापस मैंने क्रॉस चेक किया, जैसे आपने बताया कि फिफ्थ हाउस में अगर uh, अगर शनि है तो it's a worse condition, correct?
प्लीज। हम्म। hmm.
तो वह जो मेरी पुरानी वाली ने वो क्रॉस चेक की एस्ट्रोसेज पे, तो it's a wrong पत्री, मतलब देखा जाए तो पूरे पूरे इसमें जो दिया गया था पुरानी पत्री में लग्न में जो ग्रह है, और इसमें जो मैंने एस्ट्रोसेज या बाकी के दो तीन ऐप में मैंने वापस क्रॉस चेक किया, इसमें जो पत्री निकली वो अलग थी बिकॉज ऑफ दैट, क्योंकि जो ग्रह मेरे बताए गए थे फिफ्थ में यहाँ पर, वो ग्रह फिफ्थ में नहीं है, it's a fourth in a
हम्म। बेटा देखो वो तो अब आप बेटा देखो, देखो उसमें ना कई, कई चीजें होती हैं।
fourth house.
सुनो सुनो मनीषा मेरी बात सुनो बेटा, कई चीजें होती हैं। एक तो देखो मैं ना सबसे पहली चीज, आप लोग कोर्स से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछो तो ज्यादा अच्छा लगेगा, पर्सनल क्वेश्चंस बड़े मुश्किल हो जाएंगे सबके देने और वो बाकियों के लिए बोरिंग हो जाते हैं।
तो वो
पहली चीज, पर्सनल क्वेश्चंस देने में दिक्कत नहीं, बाकियों के लिए बोरिंग हो जाते हैं। मैं आपको बता देता हूँ बेटा, एक अनांश होता है, अनांश होता है, समझो मेरी बात। जैसे अलग-अलग अशोक जी गणितज्ञ हुए हैं ना, ऐसे अलग-अलग एस्ट्रोलॉजर्स भी हुए हैं और उनके सबके अनांश होते हैं।
जस्ट मतलब
अगर आप सिस्टम में अनांश भी चेंज करोगे तो ग्रह थोड़ा बहुत आगे पीछे आ जाते हैं। हो सकता है आपने तो पूरा सॉफ्टवेयर ही चेंज किया है, ठीक है, आपने तो पूरा सॉफ्टवेयर ही चेंज किया है। लहरी है आपका, केपी है, केपी न्यू है, ठीक है, ये जितने भी अनांश होते हैं उनसे आपका चीजें सेट होती हैं। अनांश से थोड़ा बहुत एक आध ग्रह आगे पीछे आ जाती हैं। आप कई जगह देखेंगे कि अलग-अलग सॉफ्टवेयर से आप कभी पत्रियां निकालेंगे ना, एस्ट्रोसेज से निकालिए तो उसमें एक आध ग्रह आगे पीछे आ जाता है। मैं केपी न्यू फॉलो करता हूँ और सबसे अच्छा अनांश है, मेरी प्रिडिक्शंस उससे ज़्यादा अच्छी आती है, क्योंकि आजकल हाथ से निकालने का तो नरेंद्र जी रहा ही नहीं ना। पंचांग भी पहले अलग-अलग आते थे, भैया पहले उसका पंचांग अलग आ रहा है, उसका अलग आ रहा है, तो अलग-अलग बंदे की अलग-अलग कैलकुलेशंस होती थी, ठीक है। आजकल वो पंचांग वाला तो सिस्टम खत्म हो गया, सबने तो सॉफ्टवेयर में करना शुरू कर दिया। शर्मिला जी, शर्मिला यादव जी,
सर नमस्कार।
नमस्कार जी, बताइए।
जी सर। सर मैंने ना आपकी सारी वीडियोस देखी हैं यूट्यूब पर।
और सारी देख ली हैं?
जी।
जी बताइए प्लीज।
सर मेरा क्वेश्चन है कि आप अ, जो इसके रिगार्डिंग जो कोर्स है कंप्लीट कोर्स वो कब से शुरू करा रहे हैं?
बेटा ये तो मैं लास्ट में बताने वाला था, बट आपने बहुत जल्दी पूछ लिया। ठीक है, मैं बता देता हूँ। हमारा नेक्स्ट वीक से प्लान है, नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीक से पूरा कंप्लीट कोर्स कराने का प्लान है। कोर्स का कंटेंट आपको मैं पूजा के थ्रू भिजवा दूंगा, सभी को भिजवा दूंगा। कोर्स का content, it's a complete course. मेरे पास शायद अगर अभी पड़ा होता है तो मैं दिखा भी देता हूँ आपको। ठीक है,
सर क्या-क्या चीजें होंगी सर उसमें, कौन-कौन सा कंटेंट होगा ना, क्या-क्या सिखाएंगे आप उसमें?
कोर्स कंटेंट एक बार फोन
एक बार।
देखिए। कोर्स कंटेंट में ना मैं पूरा बता देता हूँ आप लोगों को, किसी को भी, सभी को बता देता हूँ, सभी के लिए, क्योंकि आप लोगों में से काफी लोगों और किसका है क्वेश्चन ये पहले, और किसके माइंड में ऐसे क्वेश्चन है ना? <laughs> मुझे मुझे पता था, मैंने कहा माइंड में आएगा, बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन होगा। ठीक है, एक सेकंड रुकना, मैं कंटेंट का ही खोल रहा हूँ पार्ट ना। कंटेंट है क्या पूजा मेरे पास कोई कोर्स कंटेंट? भेज दी एक बार मेरे को बेटा, ढूंढने में टाइम ना लग जाए, बस वही है, थोड़ा जल्दी भेजिए। कोर्स कंटेंट में ही है, आप लोगों ने इवन वीडियोस देखी हैं, सब कुछ देखा है। कोर्स कंटेंट को मैं स्क्रैच लेवल से स्टार्ट करूंगा, ये मान के कि बंदा बिल्कुल बेसिक जीरो लेवल से मेरे पास आया है। रामकुमार अवस्थी जी कैसे हैं आप? रामकुमार जी आपने थोड़ा लेट ज्वाइन किया, मैं कुछ लोगों की तारीफ कर रहा था, मैंने कहा यहाँ पे कुछ लोग ऐसे हैं कल आपसे बात करने के बाद ही जिन्हें खुद लाल किताब नहीं आती है और वो सिखा रहे हैं। हम नाम नहीं लेंगे, जिनसे आप सीख रहे हो ना उनसे एक बार ये पूछना कि भैया लाल किताब में तो बुध का पैमाना भी आता है, बुध का पैमाना पढ़ाओगे क्या? ताकत का ग्रह भी आता है, पढ़ाओगे क्या? और दिलबाग जी जब लाल किताब खोलोगे ना रामकुमार जी, तो लाल किताब में हस्तरेखाएं भी आती हैं। कोई भी लाल किताब ले लेना, वेणी माधव, वेणी माधव गोस्वामी, उनसे पूछना जी हस्तरेखाएं भी सिखाओगे क्या आप? पूरा वेट करने की जरूरत नहीं, पहले ही पूछ लेना, बोलो सर हस्तरेखाएं सिखाओगे क्या आप? भेजा है क्या मुझे? ठीक है, तो उनको बोलना कि जी सर पूरा सिखाओगे ना आप हमें। ठीक है, बेसिकली प्रॉब्लम क्या है, लोगों ने इतना कमर्शलाइज कर दिया है, इतना कमर्शलाइज कर दिया है कि यार दुख होता है देख के। तुम पैसे लेके तो चीजें सिखा दो। ठीक है, हम इसमें basic ऑफ एस्ट्रोलॉजी, शर्मिला जी आवाज आ रही है आपको? शर्मिला जी आवाज आ रही है आपको?
जी सर जी।
जी जी ठीक है, ओके। इसमें हम basics of astrology, details of planets, भाव, नक्षत्र, राशि, ये सब कुछ पढ़ाएंगे। इवेंट्स के बारे में हम इसमें प्रेडिक्शन निकालना जरूर सिखाएंगे कि इवेंट्स कैसे कैलकुलेट किए जाते हैं। सपोज अगर कोई बच्चा पढ़ रहा है तो उसके एजुकेशन लेवल किस लेवल तक का रहेगा, उसके कितने परसेंटेज मार्क्स तक आएंगे, वो हम कैलकुलेट करना सिखाएंगे। बच्चा इंटेलिजेंट होगा कि नहीं होगा, उसे कौन सा प्रोफेशन करना चाहिए चूज, गवर्नमेंट जॉब में जाना चाहिए, बिजनेस में जाना चाहिए, आईएएस आईपीएस बनेगा। अब इसमें भी ना एक चीज होती है, मैं बेसिकली बार बार बोलता हूँ कि ज्योतिष को जियो। नरेंद्र जी, एक टाइम आपने देखा होगा जब आप अपने चाइल्डहुड में थे ना, तो बहुत ज्यादा व्यवसाय नहीं होते थे। आज की डेट में तो एस्ट्रोलॉजर के पास आके कोई ये भी पूछ सकता है ना कि जी मैं अपने बच्चे को कॉमेडियन बनाना चाहता हूँ, अच्छा प्रोफेशन है।
जी।
देवकांत जी कोई आके पूछता है मेरा बच्चा तो इवेंट मैनेजमेंट कंपनी चलाएगा जी, पहले ये चीजें होती ही नहीं थी। तो ज्योतिष का हमेशा आगे बढ़ते रहना, पढ़ते रहना कंटिन्यूअस बहुत जरूरी है। बंदे को जॉब बिजनेस क्या करना चाहिए, ठीक है, कौन सी चीज उनको सूटेबल रहेगी, कैसा उसका स्टेटस रहेगा, प्रमोशंस मिलेंगी नहीं मिलेंगी, ठीक है, जॉब टर्मिनेशंस होंगे, ट्रांसफर्स होंगे कि नहीं होंगे, शादी होगी नहीं होगी, मैरिड लाइफ कैसी रहेगी, इवन इसमें इतना भी होता है शादी में दहेज मिलेगा नहीं मिलेगा, इंसल्ट होगी कि नहीं होगी, डिवोर्स होगा कि नहीं होगा, ठीक है, लव मैरिज होगी अरेंज होगी। प्यार भी दो तीन तरीके का होता है ना, एक प्लूटोनिक लव होता है जैसे मीरा का और श्री कृष्ण का था, एक होता फिजिकल लव होता है, लव ब्रेकअप्स, प्यार में मोरालिटी होगी कि नहीं होगी, चाइल्ड बर्थ। अब आपने देखा होगा चाइल्ड बर्थ ना पहले बड़ा इजीली चीजें थी इंडिया में ना, चाइल्ड बर्थ से रिलेटेड इतने इतने इश्यूज नहीं आते थे, बट अब तो डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट भी ये कहती है कि इंडियन फीमेल्स में फर्टिलिटी कम हो रही है। तो यहाँ पे कैपेसिटी ऑफ चाइल्ड बर्थ है कि नहीं है, आईवीएफ की हेल्प होगी, मैरिज अपना मेडिकल हेल्प लेनी पड़ेगी, एग या स्पर्म्स का कोई है, ये सब कुछ ज्योतिष से आप प्रिडिक्ट कर सकते हो, डीप लेवल पे प्रिडिक्ट कर सकते हो। नॉर्मल डिलीवरी होगी, सिजेरियन होगा, ठीक है, ट्विंस होंगे, कस्टडी कहाँ जाएगी बच्चे की, ट्रैवल कब कब होगा, किस पर्पस से ट्रैवल होगा, बंदे की एज कितनी होगी, कब प्रॉपर्टी होगी खरीद पाएगा, प्रॉपर्टी से रिलेटेड सारे जितने क्वेश्चन हैं, हेल्थ से रिलेटेड जितने सारे क्वेश्चन हैं, ठीक है, लिटिगेशन वगैरह से रिलेटेड कितने हैं, होरेरी को डीप में देखिए। आप ये समझना, जो टॉपिक्स मैंने बताए ना, इन टॉपिक्स को बहुत से लोग मार्केट में ऐसे होंगे जो वो भी इस नाम से बता रहे होंगे कि हम करवाते हैं, बट क्या वो उस लेवल तक करवाते हैं कि बंदे उसके बाद केपेबल होते हैं करने के लिए, वो बहुत जरूरी है। मेरी कुंडली मिलान की वीडियो आप लोगों ने, कुछ लोगों ने देखी होगी शायद, राम कुमार जी का ही कल फोन था या किसी और का था जिन्होंने कुंडली मिलान, राम कुमार जी आप ही का था ना शायद, कल मैं मैंने उठाया उस टाइम, दिन में ही उठा लिया था फोन आपका, मैं कहीं बाहर था बट मेरी बात हो गई थी। तो उसमें कुंडली मिलान में क्या चीजें होनी चाहिए, यूनिक चीजें कैसी, क्या कुछ बोलना चाह रहे हो राम कुमार जी? अनम्यूट कीजिए, अनम्यूट अनम्यूट कीजिए, आप म्यूट हैं, म्यूट है सर, आप अभी भी म्यूट है, ठीक है। कुंडली मिलान, remedies, events planning technique, event planning technique, जी बोलिए राम कुमार जी।
हाँ सर ये पूछ रहे थे क्लासेस का डे क्या रहेगा, क्यों ऑलरेडी फ्राइडे मेरा रहता है क्लास धमीजा सर के साथ।
<laughs> हमारा संडे रहता है सर, मैं बता रहा हूँ सबके क्वेश्चन ये वाले कोर्स से रिलेटेड सारे बता देता हूँ, फिर आप कोर्स से रिलेटेड जिसके हो जाए ना वो मत पूछना, बाकी लोग।
सर सर एक एक हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर गुरुवार कर लें तो मेरा ऑफ डे होता है।
जी
मेरा मैं एक्चुअली <laughs> मेरी शिफ्ट
सर, सर गुरु गुरुवार गुरुवार बाकी लोगों का नहीं होता सर, संडे का प्लान रखते हैं हम, संडे रखते हैं सर, हमारा थोड़ा सा वो रहता है।
अच्छा अच्छा। ठीक है।
बाकी आप सारे लोग रहोगे, अगर आप सारे लोग गुरुवार बोलोगे तो मुझे गुरुवार नाइट में भी कोई दिक्कत नहीं है या वेडनेसडे नाइट में भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हम कोर्स कभी भी ना
नहीं इजी रहता, बाकी तो कर, क्लास करने में कोई दिक्कत नहीं, मैं कर लूंगा, लेकिन मेरे को डेट टाइमिंग का, फ्राइडे तो मैं वहां एंगेज रहता हूँ, और फ्राइडे को शिफ्ट भी, शिफ्ट ड्यूटी है, दिक्कत हो जाती है सर।
बर्थ टाइम रेक्टिफिकेशंस, किसी बंदे के पास बर्थ टाइम नहीं है तो उसको डिटेल में कैसे निकाला जाए।
हाँ जी।
इस सारे जो टॉपिक्स बताएं इनको एक बंदे को एक लेवल तक आके सीखना समझ में आना चाहिए कि जो आप समझा रहे हैं। ये हम कोर्स में हमारा कोर्स कंटेंट होता है। शर्मिला जी और क्या क्वेश्चन था? आप कंटेंट पूछ रहे थे और भी कुछ पूछ रहे थे?
Sir one more thing, sir fee कितनी होगी सर इस कोर्स की?
जी बताइए। फीस आपने सुनी नहीं है अभी तक? फीस पता नहीं है? हाँ
सर कुछ सुना है कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक होती है, कोई डिस्काउंट वगैरह कुछ नहीं होगा सर?
देखिए मैं आपको बता देता हूँ, डिस्काउंट्स वगैरह वैसे जनरली मैं देता नहीं, क्योंकि अगर आप कंटेंट कंपेयर करेंगे तो इसी कोर्स कंटेंट का लोग चालीस चालीस हज़ार का चार्ज कर रहे हैं। कुछ लोग ऐसे हैं पाँच हज़ार भी चार्ज कर रहे हैं, बट वो कंटेंट ये नहीं दे रहे हैं, नाम उनके ऊपर टॉपिक्स ही हैं। बट एनी हाउ, मैंने जो ऐसा शुरुआत में कहा था कि भैया मेरा पर्पज़ आप लोगों को सिखाना है और मैं चाहता हूँ कि विद्या सही हाथों में जाए। मैंने पहले भी पिछली बार भी यही था, लोगों ने मुझसे डिस्काउंट का बोला तो मैंने वास्तु वाले में डिस्काउंट कर दिया था, इसका भी मैं डिस्काउंट कर देता हूँ। चलिए इसका भी शर्मिला जी डिस्काउंट है आप सभी के लिए, सभी के लिए, not only for Sharmila ji, आप सबके लिए डिस्काउंट है। सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ कोर्स की फीस होगी, फुल कोर्स फीस होगी। कोर्स चार महीने में, छः महीने में, सात महीने में, आठ महीने में, जितने में भी कंप्लीट हो, that doesn't matters. Course fees is sixteen thousand, but this offer is valid for today only, ये ध्यान रखना, उसको मैं फिर उसमें आगे नहीं लेके जाना चाहता। This offer is valid for today only. पिछली बार भी मेरे को लोगों ने थोड़ा स्ट्रेच करवा दिया था, तो वो please don't force me this time, ठीक है।
सर
जो आज शाम तक भी डिसीजन नहीं ले सकता फिर वो कभी भी नहीं ले सकता, ये तो देखो डिसीजन तो लेना पड़ेगा। जी राम कुमार जी, शर्मिला एक मिनट, राम कुमार जी मैं उनका क्वेश्चन, राम कुमार जी एक बार उनका क्वेश्चन,
सर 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 मेरा मेरा एडमिशन कर लीजिएगा।
ठीक है सर, आप पूजा को बता देना, अभी कर लेते हैं एडमिशन।
<laughs> आप मुझे नंबर दे दीजिएगा, मेरा नंबर नहीं है सर।
मैं एक बार उनका क्वेश्चन, सर नंबर नहीं है, प-, पूजा नंबर बोलियो कितना तेरा? आप नंबर मेरा वो जो दूसरे वाला नाइन जीरो लिखो, मेरा नंबर लिखो सारे लोग, जो पूजा वाला नंबर है nine zero
हाँ बोलिए। Nine zero
five six
five six
five six
five six
again five six,
five six, तीन बार सर, तीन बार।
हाँ जी तीन बार, देन सिक्स फोर।
हाँ सिक्स फोर
ये पूजा का नंबर है, ये पूजा के पास नंबर रहता है। और जो मेरा नंबर है वो मेरा नंबर भी आप लोग ले लीजिए, seven eight
Seven eight
Zero one
zero one
zero one
zero one
again zero one
zero one
three four.
three four. Sir mode mode of payment वो भी बता देना सर, कैसे होगा?
ठीक है जी। सर सर जी पे, पेटीएम जैसे मर्जी कर दो, स्कैन कोड दे देंगे, बैंक डिटेल्स चाहिए वो अकाउंट बैंक डिटेल्स दे देंगे, ठीक है।
नहीं तो अकाउंट नंबर सर चाहिए, <laughs> ऐसे कैसे आएगा सर? हाँ ठीक है सर, मेरे को बता दीजिएगा प्लीज।
आपका नंबर होगा अभी, मैं पूजा जी को बोल दूंगा, पूजा जी आपको बैंक डिटेल्स भेज।
हाँ हाँ बस मेरा मेरा नंबर प्लीज उन बहन को दे देना, मेरे से बात कर लेंगे। ठीक है जी, मैं पेमेंट कर दूंगा।
ठीक है, ठीक, ठीक, ठीक है।
ओके सर।
शर्मिला जी आपका और कोई प्रश्न है?
नहीं सर, अकाउंट डिटेल्स वगैरह जो भी है वो फिर पूजा जी से बात कर लूंगी मैं सर। मेरा भी एडमिशन आप कंफर्म कर लीजिए सर।
ठीक, ठीक है, थैंक यू जी। ठीक है जी। शेखर शर्मा जी आपका क्या प्रश्न है जी? शेखर शर्मा जी कैमरा ऑन करिएगा प्लीज।
प्रश्न है जी शेखर शर्मा जी कैमरा ऑन करिएगा प्लीज।
नमस्कार नमस्कार जी।
Camera on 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 off नहीं, off.
Camera on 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 off नहीं ऑफ।
नमस्कार जी। नमस्कार जी गुरु जी।
सर मैं उल्टा नमस्कार बोलूंगा, इको स्टार्ट हो जाएगी, मैंने इसलिए गर्दन हिलाई है।
सर मैं उल्टा नमस्कार बोलूंगा, इको स्टार्ट हो जाएगी, मैंने इसलिए गर्दन हिलाई है।
अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है। ए, मैं मेरे आठवें घर में सूर्य और बुध इकट्ठा इकट्ठे हैं, उसके रिगार्डिंग।
अ, शेखर जी एक तो छोटी सी देखो, मैं सभी से विनती करूंगा अपने पर्सनल क्वेश्चंस ना लें। आठवें घर में सूर्य बुध बहुत अच्छा रिजल्ट भी देते हैं और बहुत खराब भी देते हैं। मैं आपको कैसे बता दूं, जब तक कि मुझे उन बुध की उनकी डिग्री ना पता हो, जब तक कि मुझे ये ना पता हो दूसरे घर में कौन बैठा है, जब तक कि मुझे पहले भाव की स्थिति ना पता हो, जब तक कि मुझे बारहवें भाव की स्थिति ना पता हो। समझ रहे हो शेखर जी? खाली जैसे आपने बताया ना कि आठवें घर में सूर्य बुध है, हो सकता है चलित भाव में थोड़ा बहुत हिल भी रहा हो। आप समझिए सारे लोग, ऐसा नहीं है कि मैं प्रश्न का उत्तर नहीं देना चाहता, इट इज बिट डिफिकल्ट कि जैसे इन्होंने बोला कि मेरे आठवें भाव में सूर्य बुध है, ठीक है मनीषा जी। अब आठवें भाव में सूर्य बुध है, आठवें भाव में सूर्य बुध बड़ी अच्छी पावर्स देता है, हो सकता है इनके सामने बैठ के कभी किसी बंदे की मृत्यु ही ना हो, अगर वो चलित में नहीं हिल रहा है तो बिजनेस वगैरह भी अच्छा चला देता है, अच्छे रिजल्ट दे रहा होता है। बट पहले भाव में शनि बैठ गया तो वो यही काम खराब कर देगा। दूसरा भाव में कोई भी ग्रह है और बारहवें भाव में शनि बैठ गया तो भी खराब कर देगा। बारहवें भाव में बुध बैठ गया तो हाल खराब कर देगा, बृहस्पति बैठ गया तो हाल खराब कर देगा। समझ रहे हो शेखर जी? वो सारे फैक्टर्स हमें देखने पड़ते हैं, ऐसे आंसर करना बड़ा मुश्किल है। ठीक है, प्लीज आप बताइए आपका क्या प्रश्न है?
प्लीज आप बताइए आपका क्या प्रश्न है?
शेखर शर्मा जी आप म्यूट रखिए, आपके यहाँ से ना थोड़ा माइक का भी इशू है, इको स्टार्ट हो जाती है जैसे ही आप अनम्यूट करते हैं।
इको हो रही है सर।
हाँ वो इको उनके वहीं से है, शेखर शर्मा जी के वहीं से। पूजा सिंघल जी का मैंने वो किया था अभी, पूजा सिंघल जी हैं।
हेलो अ, नमस्ते सर।
जय माता दी, बताइए जी।
नमस्ते।
जी बताइए,
बहुत आपको बहुत-बहुत नमन। मैंने पहली बार ही एस्ट्रोलॉजी का कुछ बारे में बेसिक समझा है, वो तो आप मेरे <laughs> गुरु हुए पहले। अच्छा मैं हाँ।
समझ में आया आपको बेटा? समझ में आया आपको?
हाँ, हाँ, थोड़ा बहुत आ रहा है, अभी तो एबीसीडी है <laughs> पहली बार ही जानी हूँ कुछ। मेरा ये सवाल था कि जैसे लगन और राशि, तो उसमें से किसका इम्पैक्ट ज़्यादा पड़ता है या दोनों का ही दोनों के हिसाब से?
जी। हम्म। बेटा ना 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 बेटा, राशि का पड़ता है इम्पैक्ट, बट उसके साथ बाकी ग्रहों की स्थिति भी देखी जाती है।
हुँ।
इम्पैक्ट राशि का पड़ता है।
हुँ, हुँ।
ये लोग गलत तरीके से बताते हैं। एक्चुअली प्रॉब्लम तो यही है ना, लोगों ने अपने यूट्यूब चैनल और बहुत सारी चीजें चला दी, कोई लगन के हिसाब से एक्सप्लेन कर रहा है, कोई आपकी राशि के हिसाब से एक्सप्लेन कर रहा है, कोई और अलग चीज के हिसाब से एक्सप्लेन कर रहा है, तो वहां थोड़ी दिक्कत होती है। राशि का इम्पैक्ट अच्छा खासा होता है, जो मून के हिसाब से राशि होती है उसका इम्पैक्ट अच्छा खासा होता है, उससे देखते
हुँ। तो तो लगन का रोल कहाँ तक है? वो सेकंड नंबर पे आता है पहले जैसे मेरी राशि मेष है और लगन हाँ।
नहीं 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 नहीं। अगर आपने राशि के बारे में पूछा कि लग्नेश वाली लग्नेश के हिसाब से चले गया तो वहां राशि का चलता है, लगन तो मेन है ही आपका, वो सेकंड नंबर पे नहीं है बेटा, लगन तो मेन है ही, लगन तो मेन है ही।
अच्छा लगन मेन है ही मेन है ही क्योंकि मेरे मेरे ना तुला है लगन तो उसके एट्रीब्यूट ज़्यादा मिलते हैं मेष के कंपैरिज़न में।
मिले मिलेंगे मिलेंगे ही बेटा वो तो उसके।
अच्छा, उसके मिलेंगे।
मेष वाला तो ये होगा जो आपने इसमें मेरा गोचर वाला देखा होगा ना, जो गोड गो, आपने सारी वीडियोस देखी है पूजा, नहीं देखी बेटा अभी?
हाँ। हाँ, नहीं देखिए लास्ट के बस 2 बाच बाकी है और शुरू से पूरी देखी।
ठीक है, तो उसमें जो उसमें एक वीडियो होगी जहां मैं गोचर के बारे में एक्सप्लेन कर रहा हूँ ना, वहां जो जहां जो गोचर के बारे में कर रहा हूँ वहां जो एट्रीब्यूट्स हैं आपको मेष के मिलेंगे, बाकी तो आपको तुला वाले ही मिलेंगे सारे।
हाँ, हाँ, गोचर के बारे में। अच्छा। नहीं ज़्यादा मिलेंगे। अ, एक सवाल और था कि आपको किस प्रोफ़ेशन में जाना है या क्या कर्म करना है, तो उसके लिए कुछ पर्टिकुलर क्या चीज़ पे फ़ोकस करना चाहिए जिससे पता चले?
जी
जैसे 10th ग्रह है अ, 10th भाव है कर्म का, तो उस पर फ़ोकस करना चाहिए या को कोई और प्लैनेट्स डिसाइड करते हैं कि उस पर फ़ोकस करने से पता चलेगा? कि आपको क्या कर्म में लगना है इस जीवन में?
बेटा, बेटा इसमें ना दो तीन चीजें देखी जाती हैं। एक तो टेंथ भाव देखा जाता है, टेंथ का सबलोड कौन है वो देखा जाता है, और एक जो हमारा दूसरा जो आ, लाल किताब के हिसाब से आता है ताकत का ग्रह और एक किस्मत का ग्रह, ताकत का पैमाना और किस्मत का ग्रह, उसके हिसाब से भी हम देख के प्रोफेशन सेट करने के लिए बोलते हैं, क्योंकि प्रोफेशन बहुत प्रोफेशन बहुत इंपॉर्टेंट आपका वो है टॉपिक।
हुँ। अच्छा।
ऐसे मतलब प्रोफेशन का क्वेश्चन ना हम डायरेक्टली,
बहुत।
ठीक है, तो प्रोफेशन हम मान लो किसी को ऐसे ही सजेस्ट कर दें, तूने इसी ने से चला रखा है क्या पूजा, यहाँ वाले से, यहाँ वाला बंद कर, यहाँ वाले से चला, वो पूरा दिक्कत हो रही है। ठीक है, प्रोफेशन में अगर आप ऐसे किस तरीके से किसी को सजेस्ट कर देंगे, बंदा उसी प्रोफेशन में चला जाए तो उसकी पूरी लाइफ स्पॉइल हो जाती है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
ठीक है, आप सोच के देखो ना, एक सोच के देखो, मैं अभी कुछ टाइम पहले ना किसी जो ये स्टेज शोज वगैरह करते हैं, स्टार था, उसके बारे में बात कर रहा था। जब उस स्टेज शो के स्टार की बात कर रहा था, मतलब हरियाणवी स्टेज शो में आपने सुना होगा एक प्रांजल दहिया है ना, वो मतलब मेरी वाइफ उसके साथ फोटो वोटो खिंचवा रही थी बिल्कुल सामने।
हम्म। हम्म।
मैं कह रहा था, मैंने कहा देखा अगर जब ये पैदा हुई थी और कोई पंडित जी इसकी पत्री देख के बोलते कि तुम्हारी बेटी स्टेज शो किया करेगी, तो मैंने कहा इसके घर वाले मारते पंडित जी को कि हमारी बेटी ऐसे काम करेगी।
हम्म। <laughs>
और मैंने कहा यही यही पंडित जी उस टाइम पे बोलते थे कि तेरी बेटी डॉक्टर बनेगी तो खुश हो जाते हैं। और मैंने कहा डॉक्टर बन के क्या कमाती है, एक शो के बीस बीस लाख रुपए ले रही है। ठीक है, आप समझ रहे हो मेरी बात?
बिल्कुल, हाँ।
समझ रहे हो?
हम्म, हाँ, हाँ, हाँ।
तो वो हर बंदे की पत्री सही होती है, आप समझ के देखो। सचिन तेंदुलकर के अगर घर वाले उसको पीट पीट के बोलते हैं ना तो डॉक्टर बन जा, तो बर्बाद हो जाता
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
ना, फिर डॉक्टर से शादी होती है उसकी और ना वो खुद डॉक्टर बनता। हाँ, ये बात जिसने क्रिकेटर बन के डॉक्टर से शादी कर ली।
हम्म, हम्म।
ठीक है, हर बंदा, हर बंदे की पत्री अच्छी होती है, बस सिर्फ सही गाइडेंस और सही चीजें देने वाला होना चाहिए।
<laughs> हम्म, हम्म, हम्म।
सही लाइन मिल जाए तो हर बंदे की पत्री सही है, कोई भी पत्री खराब नहीं होती। ईश्वर ने बनाया अलग अलग काम के लिए है।
हम्म,
हमारे देश में दो चीजें सबसे ज्यादा चलती हैं, एक तो ना थ्री इडियट्स मूवी देखी थी आप लोगों ने सभी ने?
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
तो कुछ पेरेंट्स होते हैं थ्री इडियट वाले दिलबाग जी कि जो तेरा मन करता है वो बन जा, कुछ होते हैं दंगल वाले जो पापा ने बोला वही बनना है।
हम्म,
ठीक है, वहां प्रॉब्लम ज्यादा आती है, दंगल वाले ज्यादा है।
हम्म, हम्म, हम्म।
ठीक है, बट थ्री इडियट
लेकिन सर मन में भी तो इतनी सारी चीजें, हाँ।
क्या बोल रहे हो पूजा जी?
मैं बोल रही हूँ मन में तो जैसे होते हैं ना कई बार तीन चार चीजें घूमती कि इसमें से कौन सा चूज करूँ। <laughs> तीन चार प्रोफेशन घूमते कि हाँ अरे मेरे को ये भी पसंद है वो भी पसंद है, तो किसमें जाना है वो डिसाइड नहीं कर पाते।
उसके उसके लिए आपको एक अच्छे एस्ट्रोलॉजर से अपनी पत्री डिस्कस करनी होगी, then only you will be able to जज कि आपको कौन सा प्रोफेशन चूज करना चाहिए।
<laughs> तो आप जो दो प्लेनेट
सिंपल, क्योंकि यहाँ पे मैंने दंगल और थ्री इडियट बताया ना, उसके अलावा सुनो, दंगल और जो थ्री इडियट बताया ना, उसके अलावा एक चीज और भी चलती है यहाँ पे, वो पता है क्या चलती है?
हाँ, आप जो बोल रहे हम्म।
इन्फ्लुएंस।
हम्म।
इन्फ्लुएंस, फ्रेंड्स का इन्फ्लुएंस, बाहर की चमक धमक वाला इन्फ्लुएंस, वो भी बहुत ज्यादा चलता है।
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल।
समझिए, फ्रेंड्स का इन्फ्लुएंस, बाहर की चमक धमक, वो भी बहुत ज्यादा चलती है।
हाँ, हाँ, बहुत ज्यादा चलता है। वो तो है। हम्म। तो आप जो बोले थे, अ, अ, कौन सा, अ, जो स्ट्रॉन्ग प्लेनेट है और नसीब जिसका भाग्य वाला प्लेनेट कौन सा है, तो वो कौन से प्लेनेट के बारे में आप बोल रहे थे कि वो डिसाइड करता है?
ठीक है बेटा, वो कैलकुलेशन होती है सिंपल सिंपल।
अच्छा, अच्छा, कैलकुलेशन।
नहीं नहीं, कैलकुलेशन होती है, आप एक बार सुनो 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 दिलबाग जी, मैंने क्लास में बताया था, एक बार अनम्यूट करो, वो कैलकुलेट करना पड़ता है, सिंपल कैलकुलेशन है।
हाँ।
हाँ जी, हाँ जी।
हम्म, हम्म।
तो मैं एकदम से तो बता नहीं सकता ना पूजा जी को, ऐसा नहीं है पूजा जी मैं बताना नहीं चाह रहा, पर उसमें कैलकुलेशन करनी पड़ती है, then only I am able to.
अच्छा, नहीं नहीं ठीक है, बिल्कुल, हाँ हाँ, नहीं नहीं, हाँ वो समझने के लिए भी मैं तैयार होनी चाहिए, होनी चाहिए।
जी मैं वही बोल रहा हूँ, ठीक है,
नहीं नहीं, बिल्कुल सही बात है, हाँ।
ठीक है।
Okay, thank you sir, thank you, thank you very much.
Diksha Jogi ji, Diksha Jogi ji,
अ, नमस्ते गुरुजी, चरण स्पर्श।
जय माता दी बेटा, जय माता दी।
हाँ, मेरा एक क्वेश्चन था कि संडे, सैटरडे संडे मेरा वर्किंग डे से अगर क्लास इवनिंग होती है तो मुझे बहुत <laughs> अ, अच्छा लगेगा। वही।
बेटा अगर आप, आप एक काम करना, पूजा को अपना नाम बता देना और वी विल डिस्कस, और हम अगर कोशिश करेंगे, अगर लगता है पूजा तो इसका, इस क्लास को प्लान करके हम सैटरडे इवनिंग में प्लान कर लेंगे, बस।
हाँ,
बाकी सब लोग राजी होने चाहिए।
इवनिंग मतलब वास्तु, मैंने वास्तु में भी एनरोल किया है, वो भी संडे मॉर्निंग ही रहती है।
वास्तु नहीं, नहीं बेटा, वास्तु तो, वास्तु तो देखो बेटा उसी टाइम पे रहेगा क्योंकि वो ऑलरेडी बैच फिक्स हो चुका है। हाँ बेटा अगर ये वाला हुआ तो हम कोशिश करेंगे कि इसको हम इवनिंग में ले जाएं, ठीक है?
हाँ
I am not
हाँ, इवनिंग, क्योंकि ऑफिस आवर्स में,
इवनिंग ठीक है सर, इवनिंग
इवनिंग
ऑफिस आवर्स
ठीक है
ठीक है,
में कंसंट्रेशन नहीं रहता है, फिर कौन आता है क्या
जी सर।
सैटरडे, सैटरडे इवनिंग रख लें।
आता है।
अरे सुनो ना, मैं बोलता हूँ सैटरडे इवनिंग रख लें, बोलो ना आप लोग, बोलो।
हाँ जी सर,
I can plan फॉर सैटरडे इवनिंग।
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल ठीक है सर। आप अप,
सैटरडे इवनिंग रख लेते हैं, आठ बजे, नौ बजे, नौ बजे रख लेते हैं। नौ बजे तक मैं भी आरती पूजा पाठ करके फ्री हो
हाँ जी, आप अपना देख लो सर पहले। आपके नेट का इश्यू हो रहा है कोई आज?
नहीं नहीं।
नहीं सर के नेट का इश्यू हो रहा है।
हेलो, क्लास ओवर हो गई क्या?
नहीं नहीं मैम, वो नेट का, नेट का इश्यू है, वेट करो प्लीज।
अच्छा, ओके।
हाँ जी।
कर लेना। एक्सट्रीमली सॉरी यार, मैं, मैं आउट हो गया था मीटिंग से ना थोड़ा सा। दिलबाग जी आप क्या बोल रहे थे प्लीज अभी बोलिए। आप बोल रहे थे उस टाइम पे मेरे दोनों ब्रॉडबैंड बोल गए, मैंने स्विच भी किया ब्रॉडबैंड।
हाँ जी, जी। मैंने वही मैंने बोला भी मीटिंग में, कहने लगे मीटिंग ऑफ हो गई, मैं कहने अभी नेट का इश्यू है कोई <laughs> वेट करो।
जी जी बताइए सर, बताइए क्या बोल रहे थे, कुछ बोल रहे थे आप दिलबाग जी?
सर वो सैटरडे इवनिंग का बहुत बढ़िया है सर, बाकी फिर भी अपना आप देख लीजिए शेड्यूल पहले।
आप लोग, आप लोगों में से ये बताइए पहले तो क्लोज कोर्स ज्वाइन कितने लोग करना चाह रहे हैं, प्लीज बोलिए।
आप।
ठीक है
सर मैं ज्वाइन करूँगा कंफर्म।
ठीक है, तो सैटरडे इवनिंग ओके है 9 पीएम? मनदीप जी के लिए तो सारा रात है, कोई भी कर लो। है
Yes sir, yes sir, yes sir.
हाँ मेरे लिए सुबह अगर आप अ,
राम कुमार जी सैटरडे इवनिंग ठीक है?
<laughs> Yes sir, yes sir.
मेरे-
Okay sir, yes sir.
सुबह तीन
Mandeep ji आपका चार्ट देखा है ना मैंने, तभी तो, तभी तो बोला मैंने कहा मनदीप जी के लिए तो जो मर्जी कर लो, मनदीप जी कर लेंगे।
Yes sir.
ठीक है।
ठीक है ठीक है, हम लोग सैटरडे इवनिंग का प्लान फर्स्ट प्रेफरेंस लेके चलते हैं, we will plan it in second Saturday evening. ठीक है, 9 पीएम का रखेंगे। 9 पीएम तक जो होता है फीमेल्स भी होती हैं, वो खाना वगैरह बना के रख दें एटलीस्ट। ठीक है, 9 पीएम रखते हैं। मैं भी थोड़ा सा, मेरा सैटरडे पूजा का साधना का दिन होता है, तो मैं भी अपना पाठ पूजा पाठ करके 9 पीएम तक फ्री हो जाऊँ। ठीक है जी, लेट्स प्लान इट। हाँ ठीक है, अब प्रश्न ले लें पहले जिस चीज के लिए कर रहे हैं लोगों के। नरेंद्र जी आपका क्या प्रश्न है? नरेंद्र भोगल जी,
हाँ जी, नमस्कार गुरु जी।
ये आपका प्रश्न अगर हो गया है तो। नमस्कार जी, नमस्कार।
<laughs> वो अ, प्रश्न एक्चुअली थोड़ा सा पर्सनली था, धागा कौन सा बांधना चाहिए बस वो था। वो मेरे अ, मतलब थर्ड हाउस में, थर्ड हाउस में कुछ भी नहीं है
धागा कौन सा? देखिए नरेंद्र जी, नरेंद्र जी, नरेंद्र जी, हाँ हाँ,
और इलेवेंथ हाउस में सूर्य है,
इलेवेंथ हाउस में सूर्य है। ट्वेल्थ हाउस में क्या है आपके में?
ट्वेल्थ हाउस में अ, मरकरी है सर।
ट्वेल्थ हाउस में मरकरी है। ट्वेल्थ हाउस में मरकरी है, फर्स्ट हाउस में, ट्वेल्थ, इलेवेंथ में सूर्य है। ठीक है, और आपके सेकंड हाउस में क्या है?
हाँ जी। सेकेंड हाउस में कुछ नहीं है सर।
सेकंड हाउस भी खाली है। एट्थ हाउस में क्या है?
एट्थ हाउस में अ, शनि है।
एट्थ हाउस में शनि है। ठीक है सर, देखो आपको ना धागा बंधवाने के लिए ना आपकी 2-3 रेमेडीज और बहुत ज्यादा जरूरी है। धागा तो मैं आपको लाल ही बंधवाऊंगा, ठीक है, धागा तो मैं आपके लिए येलो भी बंधवाऊंगा, दोनों फायदा करेंगे, बट आपके जो ट्वेल्थ हाउस का ग्रह है वो वहां पे बहुत ज्यादा डेंजरस है, उसको वहां से रिप्लेस करना पड़ेगा।
हाँ जी।
दूसरा जो आपका एट्थ हाउस में बैठा है उसको वहां से हटाना पड़ेगा, नहीं तो ये आगे चल के प्रॉब्लम करेंगे।
ठीक है, ये एक छोटा सा कंस्ट्रेंट है। एक्चुअली धागा बताने में कोई दिक्कत नहीं है, बट इस धागा बताने में पूरा घूम के पूरा जो चक्कर घुमाना पड़ता है ना, आपको पता है जो ट्वेल्थ हाउस में जो बुध बैठता है ना, दैट इज मोस्ट डेंजरस।
ठीक है। हाँ जी।
वो अपने टाइम में अपना असर जरूर दिखाता है। अब नरेंद्र जी के बाल सफेद हो रहे हैं तो उसने अपना असर दिखा भी दिया होगा, अगर चलित भाव में नहीं हिल रहा है तो दिखाया होगा, उतार चढ़ाव दिए होंगे उसने, झटके दिए होंगे जी।
हम्म। बहुत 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 ज्यादा।
मैं बोल रहा हूँ सर, मैं बोलना नहीं चाहता किसी की पर्सनल चीजें, मैं तो चार चीजें और भी इसके साथ बोल सकता हूँ, बट वो झटके देगा वहां पे बैठ के, बहुत डेंजरस है। और आप अगर यही सोच के देखो नरेंद्र कुमार जी, यही चीज आपके पास विद्या पहले होती तो आप उससे बच जाते, ठीक है, है ना। 200-300 रुपए का सामान आता, उसका आप अपना रेमेडी करते और आप निजात पा जाते, जिसे कहते हैं ना, वो एक चीज है, ठीक है।
हाँ जी।
<laughs> वो थोड़ा सा सर ज्योतिष का मैंने बताया ना, ज्योतिष का लाभ उठाने वाला होना चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
देवकांत जी, देवकांत गुप्ता जी,
सर नमस्कार सर। सर
जी एक मिनट, एक मिनट देवकांत जी, शायद ना नर-, शायद न-, नरेंद्र जी का प्रश्न रह गया है, मैं उनका बोल, उनको नहीं फ्रेंड जी।
ठीक ठीक।
नरेंद्र जी आपका कुछ रह गया प्रश्न, बताइए प्लीज, मेरे को लगा शायद कम।
नहीं सर, रहा तो कुछ नहीं है मेरे, ये इससे कोई फर्क पड़ता है क्या? मेरे लगन, अ, लगन में है, अ, भी मून है, तो वो ब-, दोनों चीजें एक ही हुई ना, राशि भी वही हुई और लगन भी वही हुआ,
नहीं, राशि वो नहीं हुआ, आपकी मून हो गई उसमें। हाँ, राशि और लगन वही हुआ, लगन में मून है, बिल्कुल सही कह रहे हैं, वही वही हुआ।
दोनों वही, वही हो गए। ठीक है सर।
जी देवकांत जी।
सर नमस्कार सर। सर पहले तो मैं ये पूछना चाह रहा था कोर्स जो आप कराएँगे उसमें वैदिक के भी तीनों कॉम्बिनेशन होगा?
जी नमस्कार। देखिए बेटा, मेरा ना कोर्स का नाम मैंने ये रखा हुआ है A part, B part, C part, D part, ऐसे रखता हूँ नाम। मैं आप लोगों को एक स्टोरी सुनाता हूँ। ये बात है 2003 की ना, इट वॉज ईयर 2003 और मैंने आई हैव टॉप्ड यूनिवर्सिटी, मैंने यूनिवर्सिटी टॉप की थी। तो राम कुमार गुप्ता जी, मैं राम कुमार जी, मैं अपने दादाजी के पास गया, मैंने कहा दादू मुझे ना ज्योतिष नहीं करना, मुझे ज्योतिष छोड़ना है। बोले भाई क्यों छोड़ना है? मैंने कहा दादू 80% सही होता है, 20% गलत, गलत लगता है। तो मेरे दादू बोले कि बेटा अगर 80% सही लगता है, 20% गलत लगता है, तो इसका मतलब ये 20% तुझे नहीं आता। तो मैंने कहा हाँ दादू ये भी बात हो सकती है। बोले या तो 80% को भी गलत प्रूव कर दे और फिर छोड़ दे। अब मुझे वो बात बड़ी लॉजिकल सी लगी, ठीक है। तो मैंने अपने कोर्सेज डिजाइन किए, अपने हिसाब से डिजाइन किए और अपनी चीजें उसमें डाल के की, जिससे कि बंदा प्रिडिक्शन, आप ये मान के चलो कि you will be capable enough to give predictions and solutions, वो मैं आपको उस लेवल पे लेके आऊंगा, ठीक है। क्योंकि पार्ट्स तो इसमें डालने पड़ेंगे बेटा। लाल किताब में कितने लोगों ने लाल किताब के बारे में सुना है? रामकुमार अवस्थी जी के लाल किताब राशियों को नहीं मानता। लाल किताब में शुरुआत में लिखा है राशि छोड़ नक्षत्र भुलाया, ठीक है ना। दिलबाग जी ऑन करो, अनम्यूट करो।
जी सर।
राशियों के ऊपर मेरा डेढ़ लेक्चर था बड़ा बड़ा पूरा, डेढ़ लेक्चर मैंने राशियों के बारे में पढ़ाया लाल किताब में।
हाँ जी सर।
कैसे छोड़ दोगे देवकांत जी आप?
जी।
छोड़ दोगे तो मरोगे, छोड़ दो मरते रहो फिर। जिनकी बात आप कर रहे हो ना, जो पुराने लाल किताब जिन्होंने पंडित रूपचंद जोशी जी वगैरह, जिन्होंने ये चीज, उनके दिमाग में यार पता नहीं कितनी इंट्यूशन पावर और क्या क्या था। पंडित जी के पास एक बार कोई बंदा गया रूपचंद जोशी जी के पास, उन्होंने पता है क्या कहा? बोला तू यहाँ पे बैठा है, तेरे घर में तो चोर घुसे हुए हैं। पहले कोई फोन वोन तो होता नहीं था, वो बंदा भागता हुआ घर पहुंचा तो चोर घुसे हुए थे उसमें। समझ रहे हो आप मेरी बात? ठीक है, आज की डेट में चीजें ऐसी हुई हैं। मुझसे कल किसी ने, आप में से ही किसने क्वेश्चन पूछा था, कल ही की बात है शायद ना, तो उसने पूछा था कि लाल किताब में जो वास्तु होता है, मैं कह रहा हूँ वास्तु निकला ही लाल किताब से। मैं शायद उसकी वीडियो भी डालूंगा आपको। वास्तु में आप जब देखोगे, किसी ने वास्तु किया हुआ है, दिलबाग जी तो कर ही रहे मेरे, मेरे से कर रहे हो वो नहीं, पहले जिसने किया हुआ, राम कुमार जी किया हुआ है। राम कुमार जी अनम्यूट करो। हिट थ्योरी पढ़ी है आपने?
हाँ सर कर रखा है, कर रखा है सर।
हिट, हिट थ्योरी पढ़ी है आपने? हिट थ्योरी पढ़ी है?
नहीं सर।
एक हिट थ्योरी पढ़ाते हैं इसमें कि हिट मारेंगे प्लैनेट्स आपस में। वो हिट थ्योरी वो पूरे का पूरा लाल किताब का सारा कॉन्सेप्ट वहीं से निकला हुआ है। बस सिर्फ जो खाली वास्तु कर रहा है ना, उसे ये नहीं पता कि वो प्लैनेट्स हिट कब मारेंगे, वो प्लैनेट्स कब हिट मारेंगे, that is well mentioned in Lal Kitab. Devkant ji आपका प्रश्न जो है वो बिल्कुल सही है। हमने बताया आपको कि आप you will be capable enough to give predictions, क्योंकि उसमें मुझे सारी चीजें डालनी पड़ेंगी। ठीक है
जी। और सर मतलब बेसिक के लिए कोई बुक वुक भी पढ़नी पड़ेगी क्या हमको? कुछ आइडिया दे सकते हैं आप?
बेटा, मैं बिल्कुल स्ट्रिक्टली मना करता हूं, जब शुरू में मेरे पास कोर्स कर रहे हो तो तीन चार महीने तो कोई वीडियो मत देखो और कोई बुक मत पढ़ो, नहीं तो कंफ्यूज ही होगे। दुनिया भर की उल्टी सीधी वीडियोस तो यूट्यूब पे पड़ी हुई है और दुनिया भर के उल्टे सीधे कुछ का कुछ मार के छापा हुआ है। लाल किताब की एक बुक मिलती है कृष्ण कुमार अशांत की, पंडित कृष्ण अशांत की, सॉरी, ठीक है, पंडित कृष्ण अशांत की मिली। जिसने कंफ्यूज होना वो पूरी पूरी किताब पढ़ लेना और किताब पढ़ के जरा मुझे बताना कितना समझ में आया, ठीक है, तो फिर बताना ही उसमें क्या समझ में आया। उनकी किताब ऐसे नॉवल पढ़ोगे ना बड़ी अच्छी लगेगी, यार बड़ा मजा आ रहा है, बड़ा मजा आ रहा है।
और सर आप
फिर उससे पूछो सीखा क्या, तू पूरी किताब पढ़ चुका दो बार, ठीक है। लाल किताब पूरी भागवत के जैसी है, लाल किताब पूरे ग्रंथ हैं, पूरे ग्रंथ हैं, और ये दो बुक्स में आती है पंडित वेणी माधव गोस्वामी जी की, उसमें वो पढ़ो, वो ज्यादा अच्छी है, ठीक है। You will be capable enough to give.
और सर आपने एक we- Ji sir.
जी बताओ।
जी सर। सर आपने एक बार वीडियो वीडियो में बताया था कि जिसके एट्थ हाउस में सन रहता है तो वो उसको मतलब ठीक रहता है, वो उसके सामने किसी किसी की मृत्यु नहीं होती है।
एक वीडियो में
तो वो सर उसके साथ जो कॉम्बिनेशन होगा प्लेनेट का वो भी उसमें काउंट होगा या सिर्फ ओनली सन सन होगा जब ही होगा ये?
हम्म। बेटा देखो देखो देखो, कॉम्बिनेशन तो देखना होता है, बट सबसे पहले तो ये देखो कि जो चलित भाव बन रहा है ना, देखो आप समझो, मैं आपको ना एक चार्ट दिखाता हूँ बेटा, एक चार्ट देखो मेरे इसमें ना, चार्ट देखो, समझो थोड़ा सा, मैं एक चीज बताता हूँ।
मैंने ओपन कर रहा हूँ ये चार्ट, देखना अब आप लोग ना, एनी चार्ट सोनिया गांधी का ही लगा लें, बर्थडे आ रहा है सोनिया गांधी का। देखो बेटा ये चार्ट देख रहे हो आप, ये चार्ट दिखाई दे रहा है,
जी सर।
इसमें ना बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर ऐसे होते हैं जो सिर्फ 90% एस्ट्रोलॉजर होते हैं जो सिर्फ इसी चार्ट को मानते हैं जहां मेरा कर्सर घूम रहा है, ठीक है। 10% ऐसे होते हैं जो इस चार्ट को लेके चलते हैं। 1 या 2% लोग ही ऐसे होते हैं जो दोनों चार्ट को मानकर चलते हैं। अगर आप इन दोनों चार्ट को मानकर चल रहे हो तो आपकी प्रेडिक्शंस, आपका वो कभी गलत नहीं हो सकता। आप इसमें ये देखिए, दोनों चार्ट से मतलब ये है कि अगर सूर्य आठवें भाव में है और दोनों चार्ट में आठवें भाव में है तो उस बंदे के पास वो पावर्स होंगी ही होंगी, ठीक है, अनटिल एंड अनलेस कहीं से सूर्य को कोई बड़ा ग्रह टक्कर वक्कर मार के खराब ना कर रहा हो, ठीक है, होती है, वरना अदरवाइज वो पावर्स होती है उसके पास वहां पे।
और अच्छा सर, गुरु भी गुरु भी सेम रिजल्ट देता है 8वें भाव में?
वो देख, मैं समझा नहीं बेटा क्या कह रहे हो, गुरु भी
मतलब जो गुरु भी सेम रिजल्ट देता है 8वें भाव में मतलब उसके पास भी पावर होती है ऐसी?
ना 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 ना, ये पावर सिर्फ सन के पास होती है।
ओ ठीक। और सर
मेरी वीडियोस में मैं बहुत कुछ बोल देता हूँ, मेरी वीडियोस तो बहुत
सर अ,
जी सर।
ज्ञान, ज्ञान की चीजें बोल। सुनीता जी एक बार उनका क्वेश्चन ले लूं पूरा पहले, फिर आपके पास आता हूँ।
लेकिन सर आपके वीडियोज़ से
हाँ बेटा देव।
सर जो आपका
सर मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ। अ,
सुनीता जी, सुनीता जी सारे लोग क्वेश्चन पूछना थे, आप एक मिनट रुकिए, उनके क्वेश्चन बीच में तो मत रोको ना, पहले उनका फिनिश होने तो फिर आपके पास आते हैं, आपकी बारी आएगी तो आपके पास आते हैं ना।
ओ- ओके सर।
जी देवकांत जी।
सर सर जो आपका तरीका है ना पढ़ाने का मतलब जो लोगों से इंटरेक्शन करने का तरीका सर बहुत ही बढ़िया लगता है सर। आप मतलब प्यार से भी समझाते हैं, फिर डाँटते भी हैं पूरा, मतलब ऐसा लगता है कि आप बिल्कुल हाँ जी सर, हाँ।
बेटा डांटना भी जरूरी होता है कई जगह पे ना, कई जगह पे जब जहाँ बंदा नहीं पढ़ता या कुछ करता तो डांटना भी। मेन मेरा पर्पस ये है कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया वीडियो के में, मेरा मेन पर्पस ये है कि ये विद्या गलत हाथों में ना जाए, विद्या सही हाथों में जाए और विद्या से लोग सीखें, इसका लाभ उठा पाए।
जी। और सर आपको ये नहीं है कि मतलब मेरे ग्रुप में कम से कम 100 लोग हुए हैं, 200 लोग हुए, आप 20, 10, 4 लोग भी हों तो भी पढ़ पढ़ाते हैं आपके ग्रुप में।
क्या? मेरे को फर्क नहीं पड़ता ना, मैंने आपको बताया ना पर्पस, मेरा पर्पस है ज्ञान बांटने का।
वो हाँ।
कुछ समय के बाद शायद मैं पढ़ाना बंद कर दूं, मेरा पर्पस ये, मेरे को ये भी क्रिस्टल क्लियर है। मैं ज्योतिषी हूँ, दुनिया की पत्री देख लेता हूँ। दिलबाग जी मैंने अपनी तो देखी होगी ना नरेंद्र जी, कि मुझे किस स्टेज पे जाके अपने मोक्ष के लिए भी तो काम करना है ना, साधना पूरी डीप साधना करनी है, ठीक है। तो मेरा पर्पस ये है कि मैं सिर्फ लोगों को पढ़ा के सिखा के अपना निकलूं यार।
जी सर।
तो इसीलिए मैंने, मैंने तो आपको बोला एक बार, उन्होंने बोला अभी शर्मिला जी भी शायद एग्जिट हो गई हैं या हैं क्लास में, मुझे नहीं पता, बट उन्होंने बोला तो मैंने कहा ठीक है जी। मैंने लास्ट टाइम, मैं रिजिड नहीं होता हूँ कभी भी इन चीज़ों पे, आप, मैंने वास्तु का दिलबाग जी को जो कंटेंट दिखाया है, दिलबाग जी उसमें पेंडुलम वगैरह का तो लिखा भी नहीं हुआ, मैं तो पेंडुलम वगैरह भी करवा रहा हूँ, लोग तो पाँच पाँच हज़ार तो पेंडुलम की वर्कशॉप कराने के ले लेते हैं। मैंने तो उसके सिर्फ सोलह हज़ार कर दिए सीधे कि सिर्फ लोगों के पास ये ज्ञान पहुंचे, लोग सीखें।
जी सर।
That is that's my purpose only. आज आपके सामने सामने बोला।
सर जी
अच्छा आप एक बात बताओ, आप में से कितने लोग ऐसे हैं, सही सही बताना, जिन्होंने पहले इंक्वायरी की है और पूजा ने उनको फीस पच्चीस हजार बताई है? ये कितने लोगों ने हमसे पहले किया है?
जी सर।
ठीक है, आपने भी की होगी ना, आपके सामने खड़े खड़े मैंने सोलह कर दिया, बात खत्म बस। और बताओ इससे ज्यादा क्या होगा? ठीक है,
Thank you sir.
ठीक है बेटा, ठीक है। बट एक चीज ध्यान रखना, मैं प्लीज सबसे रिक्वेस्ट ही कर रहा हूँ, sixteen is for today only, मुझे फिर फोर्स मत करना बाद में इसको स्ट्रेच करने के लिए। Take your decision and do it. जी आगे नेक्स्ट है मनीषा तानपुरे जी। मनीषा जी आपका प्रश्न हो गया था, दोबारा है बोलिए प्लीज। मनीषा जी बोलिए, क्या प्रश्न आपका बेटा? अनम्यूट करके बोलो, थोड़ा जल्दी बोलो बेटा मनीषा, मेरी दूसरी क्लास भी शुरू हो जाएंगी, फिर उनका भी टाइम हो रहा है। मनीषा तानपुरे, ओके। सुनीता अरोड़ा जी आप बोलिए,
सर मेरा एक क्वेश्चन है अ, मैं ना करियर के रिगार्डिंग पूछना चाहती हूँ आपसे। मेरे को वैसे मेरे को सिविल सर्विसेज का एग्जाम देने की मैं सोच रही हूँ, तो अम, उसके रिगार्डिंग आप मुझे थोड़ा बताइए।
क्या बताऊं बेटा, समझा नहीं आपका प्रश्न अभी।
नहीं मतलब अगर अगर उसमें सक्सेसफुल हो सकते हैं, नहीं हो सकते।
देखिए बेटा, सिविल सर्विसेज की अगर आप बात करें तो सिविल सर्विसेज बहुत छोटी चीज नहीं है। यहाँ आपके सूर्य और चंद्रमा दोनों का स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है। और सिविल सर्विसेज का अगर समवन इज प्रिपेयरिंग तो मैं उसको बोलता हूँ कि please go for complete consultation, don't take such kind of chances, क्योंकि सिविल सर्विसेज बड़ा एग्जाम होता है और इसमें बहुत सारी चीजें करनी होती हैं, तो कंपटीशन भी टफ होता है।
हम्म।
समझे, समझ रहे हो? बेस्ट आउट ऑफ बेस्ट निकाला जाता है।
हम्म।
तो मैं इसमें मतलब कोई ऐसे जर्नल कुछ नहीं बता सकता जो काम दे। हाँ, आपको जर्नल पूछना है तो आप सूर्य देवता को जल दिया करें तांबे या पीतल के लोटे में, वो आपको फायदेमंद होगा, सहायक होगा। ठीक है, पूर्णिमा के दिन चांद को देखा करें तो फायदा करेगा। ठीक है,
इसके अलावा सर कुछ और?
नहीं बेटा, इसके अलावा you have to go for complete consultation. आपकी लाइफ है, मैं आपको कुछ भी ऐसे नहीं बताना चाह रहा, आप शायद समझ नहीं पा रहे हो मेरी बात जो मैंने बोलना चाहा ना। ठीक है,
ठीक है सर, ओके।
मैं प्लीज सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, do not ask personal questions ना, सारे आप वैसे पूछो जो आप लोग एंजॉय करें, सब जो कोर्स से रिलेटेड हो, कुछ समझ में नहीं आया हो। आनंद गवाड़े जी, आनंद जी
हाँ, नमस्ते सर।
नमस्ते जी, बताइए।
सर मेरा भाई अगर इलेवेंथ हाउस में गुरु की राशि
आनंद जी आवाज नहीं आ रही है, कैमरा ऑफ करके बोल रहे हो आप शायद आप।
हाँ सर, अभी आ रहा है आवाज?
हाँ बोलिए बोलिए।
हाँ, इलेवेंथ हाउस में गुरु की राशि है और एट हाउस में भी गुरु की राशि है, तो येलो येलो धागा येलो धागा बाँध सकते।
ठीक है। नहीं येलो धागा नहीं सर, येलो धागा में बारहवा, तीसरा, आठवां, सेकंड, फर्स्ट सारे हाउस देखने पड़ते हैं, वो ऐसे बता पाना बड़ा मुश्किल है। ठीक है, बहुत सी जगह में धागे बंधवाने के लिए जागृत करने के, आप समझो ना, अगर खाली धागा बांधने से चीजें जागृत हो तो मुझे कई चीजें और भी करवानी पड़ती हैं उसमें। अगर आपका इलेवंथ खा, एट्थ खाली है, ट्वेल्थ खाली, तो, तो हम करवा सकते हैं, इश्यूज आते हैं उसमें जी। हाँ ना जी, समझिए आप मेरी बात।
इलेवेंथ में अगर सर सॉरी ट्वेल्थ हाउस में मंगल है वक्री, मंगल राशि में, तो रेड भी नहीं यूज कर सकेंगे ना?
हाँ देखिए रेड यूज कर सकते हैं, आपका इलेवेंथ रेड का फेवरेबल होना चाहिए, ट्वेल्थ फेवरेबल होना चाहिए और सेकंड और एट्थ में एंटी नहीं होने चाहिए, simple.
Okay sir, thank you sir. आपकी।
आदेश शर्मा जी।
सर नमस्कार।
जी जी बताइए।
एम आई ऑडिबल सर? सुन पा रहे हैं सर?
जी बिल्कुल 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 आदेश जी सुन पा रहे हैं, बताइए।
आ, सर आ, मैं ये पूछ रहा था कि सर ये जो अभी अब आ, मैं थोड़ा सा अभी अभी जस्ट पाँच मिनट पहले ज्वाइन हुआ हूँ सर। आ, अभी जो आपका अपकमिंग कोर्स आ रहा है सर, वो क्योंकि मतलब मैंने अभी तक सर जितना भी आपको यूट्यूब पर जब भी मुझे समय मिलता है मैंने देखा है, तो या तो मैंने आपको वास्तु का देखा है या लाल किताब का देखा उसका। तो अभी जो कोर्स है सर वो क्या मतलब लाल किताब का है या वास्तु का है? क्योंकि उसमें उससे रिलेटेड मेरे दो क्वेश्चन थे सर।
<laughs>
जो एक क्वेश्चन ये है कि
बेटा जो कोर्स जो जो जिस जिस कोर्स की क्वेश्चन बोलो आप, बोलो चलो सारे क्वेश्चन बोलो।
क्योंकि सर ला, आपने तो लाल किताब में काफी सारी जो अवधारणाएँ थी उनको बहुत क्लियर किया, जैसे भी आपने बताया कि भाई राशि शूर नक्षत्र वो पहला ही आता है और आपने उसके ऊपर पहले बहुत अच्छी तरह से डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। तो मतलब लोगों के मन में क्या, मतलब मेरे मन में भी सर लाल किताब को लेके, जैसे बचपन से हम लोग वैदिक को पढ़ते हैं तो लाल किताब को लेके हम लोगों को बचपन से ऐसा सिखाया जाता है कि भाई ये एक ऐसा ग्रंथ है जिसमें खाली टोने टोटके हैं और ऐसा वैसा है। तो आ,
आपको एक छोटी सी चीज बताऊँ, आपको एक छोटी सी चीज बताऊँ आदेश जी, लाल किताब इतना अच्छा ग्रंथ है, इतना अच्छा ग्रंथ है, अगर किसी को ठीक से आता है ना, वो इससे मौत का दिन भी निकाल सकता है कि सामने वाले बंदे का जिसका चार्ट देख रहा हो वो किस दिन इस दुनिया को छोड़कर जाएगा, कैसे जाएगा।
जी।
मैंने अभी कुछ टाइम पहले दिलबाग जी एक बंदे की पत्री खोली, मैं उस बंदे को वैसे ही बोल रहा, मैंने कहा यार तेरे ना ससुराल में तेरे साले की या तेरे ससुर की, मोस्ट प्रोबेबली तेरे ससुर की डेथ हुई है।
ओके।
बोला हाँ जी डेथ हुई है। ठीक है दिलबाग जी, और वो मुझसे बोलता है कि जी डेथ हुई है तो आप के मतलब, मैंने कहा उसकी उनका मर्डर हुआ होगा। बोला हाँ जी हुआ है। मैंने कहा पहले उनको गोल गांठ लगा के गला दबाया होगा और बाद में गला रेत दिया होगा। बोला हाँ जी बिल्कुल सही कह रहे हो, आपने कैसे बताया? समझ रहे हो आदेश जी?
जी सर। तो सर बस
दूसरा आदेश, दूसरा आदेश जी, दूसरा आदेश जी, एक कोरोना काल में बहुत सारे केसेस हुए। एक केस मैं हमेशा याद करता हूँ, आर्टेमिस हॉस्पिटल में था, गुड़गांव के लोकलाइट्स थे। उनको किसी ने बोल दिया कि बंदा डेड है, इसको उठा ले जाओ, खत्म है ये, मृत्यु हो चुकी है। ठीक है दिलबाग जी, मेरे पास उसका चार्ट खुला, मैंने कहा ये बंदा तो जिंदा है अभी। आप समझ रहे हो, डॉक्टर्स बोल रहे हैं मर गया उठा ले जाओ, मैं कह रहा हूँ जिंदा है अभी, इसको रखो वहीं वेंटिलेटर पे ही। ठीक है, तो थोड़ा सा दिलबाग जी हम माता रानी के भी चरणों में धोख लगा लेते हैं। फिर हमने उनको कहा, मैंने कहा इसको लेके जाओ और अगले हफ्ते ना, मतलब उस दिन शायद वेडनेसडे था, मैंने कहा ट्यूसडे को आरती में ले आना। ठीक है।
सर इसमें मतलब सर इसमें तो क्या है ना कि आपकी तो सर मतलब मैंने जितना देखा आप तो बहुत डीप साधना माँ बगलामुखी की करते हो, तो आपका तो सर एक इंट्यूशन मतलब ये जरूरी नहीं है कि सर हमारा भी उतना ही हो, क्योंकि आपका तो मैंने वीडियो वीडियो देखा, आप बहुत डीप साधना करते
बेटा बेटा मैं बेटा मैं बेटा मेरी बात सुनो, साधना सिखाता हूँ, सब कुछ सिखाता हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाता हूँ, बट सिखाता हूँ किसी किसी विरले को जिसके लिए माँ के आदेश होते हैं। बट आप लोगों का मैं कैलकुलेशन पार्ट इतना सिखा दूंगा कि आप लोग ये सारी प्रिडिक्शंस दे पाए। जो ये सारी प्रिडिक्शंस की हम बात करें, सुनिए सुनिए, जो एक ओपन प्लेटफॉर्म पे मैं बात कर रहा हूँ, मैं वो किसी साधना की, किसी मेडिटेशन की, किसी की बात नहीं कर रहा हूँ।
तो सर ये
इस ओपन प्लेटफॉर्म में मैं सिर्फ कैलकुलेशन की बात कर रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन की, ओनली कैलकुलेशंस। ठीक है बेटा, this is science.
ओके, तो मतलब सर इसमें जुड़वा बच्चों की कुंडली देखना और ये सारी चीज लाल किताब में ये सब आ जाता है।
बेटा लाल किताब में ऐसा ये जुड़वा बच्चों वाला तो जो ये मैं अभी कोर्स जो ये आगे चलने वाला ना, जिसको मैं ए पार्ट बोल रहा हूँ, जो प्रेडिक्शन पार्ट है, आप पांच मिनट पहले हुए हो शुरू की वो वीडियो दे, देखना, जो अभी ये पार्ट का जिसको मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, इसी में बता देंगे आपको कि जुड़वा बच्चों के में डिफरेंस क्या आता है। कई बार आप देखोगे दोनों जुड़वा बच्चे होते हैं। अरे पूजा एक मिनट रुकना जी, एक पॉलिटिशियन का फोन आ रहा है, जल्दी दे फोन थोड़ा सा यार, एक सेकंड सर प्लीज। हाँ जय महामाई जी, जय महामाई जी। जी फोटो फोटो भेजता हूँ जी मैं, एक बार मंगवा के ना अभी भेजता हूँ, ठीक है। जय माई की, जय माई की। हेलो जी, क्या बोल रहा था मैं बेटा, एक बार दोबारा याद दिलाओ।
आप जुड़वा बच्चों की कुंडली के ऊपर पूजा मैम को बोल रहे थे कुंडली ओपन करने के लिए।
नहीं पूजा मैडम को नहीं बोल रहा था, कुंडली ओपन के लिए मैं कहा जुड़वा बच्चों में तो आप कई बार देखोगे कि दो जुड़वा बच्चे हैं और दोनों के नेचर में बहुत डिफरेंस दिखेगा आपको, ठीक है ना। दो जुड़वा बच्चे हैं और दोनों के नेचर में आपको काफी डिफरेंस दिख जाएगा, ठीक है।
जी
तो वो हम इसमें बताएंगे कि कैसे उनके नेचर में, कैसे उनके नेचर में डिफरेंस आता है, कैसे उनकी चीजें अलग-अलग होती हैं, कैसे डिफरेंस होती हैं।
हाँ सर, क्योंकि मोस्टली सर उनका नवमांश भी सेम रहता है, चलित है, लगन है, डिग्रियां भी एक आध दो का डिफरेंस वो सब रहता है, तो वहां कैलकुलेशन में बड़ा कंफ्यूजन आता है सर।
कोई बात नहीं सर, वो हम बता देंगे आपको, वो इसी कोर्स का पार्ट है, इसी में सिखा।
तो सर मतलब मुझे अगर आपका कोर्स करना हो तो सर ये जो कोर्स हो रहा है वो से करना है, क्योंकि मतलब ये लाल किताब वाले का है।
अगर आप देखिए, देखिए बेटा देखिए, मेरा ना कोई भी कोर्स होता है तो वो मैं पूरा प्रोफेशनल लेवल पे कराता हूँ, जिस एक कोर्स को भी करके आदमी अपना काम कर सके। हाँ, आपको एडवांस लेवल पे जाना है तो बाकी और चीजें आपको करनी होती हैं कि भाई मुझे तो बहुत ही फुल फ्लैश एस्ट्रोलॉजर बनना है, आप जैसा बनना, तो फिर एक चीजें अलग होती हैं। हाँ, जो ये आपके क्वेश्चन आपने बताए हैं, इसी की मैंने जो 27 वीडियो डाली हुई है, तो ये कोर्स मेरा स्टार्ट हो रहा है मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट वीक से। ठीक है जी,
ओके, इलेवेंथ अक्टूबर से, वो दिसंबर से।
ठीक है, हाँ जी, ठीक है, दिसंबर से, ठीक है जी।
और लाल किताब का सर?
लाल किताब का भी थोड़ा टाइम लगेगा, 2-3 महीने के बाद शुरू करेंगे, क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा टाइम होता नहीं है दोस्त। मैंने पहले बताया था, भी बार-बार बोलना पड़ता है। मेरे पास मेरी जो टोटल इनकम है उसमें से बहुत कम कंट्रीब्यूशन होता है जो पढ़ाने से आता है। मेरे हाथों पे गंगा जल डाल, ये मेरे हाथ पे भिड़ के चला गया, तो मेरी इनकम का बहुत कम। मैं एक बार में एक का एक ही बैच बनाता हूँ, ज़्यादा बैच नहीं बनाता हूँ। मेरा बैच तो आज भी बन जाएगा, लोग बहुत सारे इंक्वायरीज हैं, बट मैं अभी इसको शुरू नहीं करूँगा। ठीक है बेटा, उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। ठीक है आदेश,
जी जी सर।
ठीक है, ये वाला कोर्स हम next most probably next time से शुरू कर रहे हैं। ठीक है अंशिका जी, क्या प्रश्न है आपका, थोड़ा सा जल्दी बोलिए।
तो जय माता दी सर।
जय माता दी बेटा।
सर ये पूछना था कि जो जैसे राहु देव की शांति के लिए कई जगह मंगल देव की मंगल हनुमान जी की पूजा की जाती है और कई जगह सरस्वती माँ की पूजा की जाती है, तो अगर वो पॉजिटिव है तो हम सरस्वती माँ की पूजा करें और नेगेटिव है तो उनको शांत करने के लिए हनुमान जी की पूजा करें।
देखिए आप समझिए इस कॉन्सेप्ट को ना बेटा, राहु के जो देवता होते हैं, जो राहु के वो, जो राहु के देव होते हैं, बेसिकली जैसे हर हर ग्रह के स्वामी होते हैं, ठीक है, हर ग्रह के जो स्वामी होते हैं, जो राहु के स्वामी होते हैं ना, जो राहु देवता के स्वामी होते हैं, वो होती है माँ सरस्वती।
Yes sir.
तो जब माँ सरस्वती का पूजन करते हो तो माँ सरस्वती खुश होती है, ठीक है। अब माँ सरस्वती खुश होंगी तो राहु देवता भी खुश होते हैं उसमें, उस केस में। समझ रहे हो आप मेरी बात समझने की कोशिश करना, ठीक है।
Yes sir.
और मंगल की पूजा नहीं बताई गई है, मंगल को उसके साथ बैठाया जाता है, समझने की कोशिश करना।
ठीक है सर.
मंगल उसको चैनलाइज करता है। जैसे राहु हाथी है तो मंगल महावत है, तो वो उसको चैनलाइज करने के लिए बैठाया जाता है।
Yes.
हाथी, आप देखना, ये भी एक चीज मैं बता रहा हूँ, राहु देवता इतनी पावर्स देते हैं, राहु किसी का लग्न में आ जाए इतनी पावर देगा बंदे को, हाथी जितनी एनर्जी होगी, बट वो एनर्जी उसकी स्कैटर्ड होगी।
Yes sir. Yes sir.
उसको चैनलाइज करने के लिए मैं वो लॉकेट पहनाता हूँ।
Yes sir.
वो लॉकेट जो मार्तंड मंगल लॉकेट होता है वो बनाने की अब वो मेरी इंट्यूशंस हैं। जैसे अभी आप में से कोई कह रहा था कि इंट्यूशंस और साधना के बल पे है, पूजा वो ठीक कर पीछे से, तो वो मैं अपनी साधना के उस पर बल पे बता पाता हूँ कि कैसे हैं। वो मैंने रेमेडीज अपनी साधना के उस पर की हुई है। ठीक है, बता तो मैं सभी को देता हूँ कि भैया वो करके वो करो आप यूज।
ओ
ठीक है बेटा।
हाँ जी सर। सर वो लता मंगेशकर की अ, कुंडली देखी थी सर, उसमें राहु ट्वेल्थ में था, तो उन्होंने जीवन भर जैसे सरस्वती माँ की आराधना की।
एक छोटी सी, एक छोटी सी माँ सरस्वती की, और वैसे भी एक चीज बोलूं कि ना, लता मंगेशकर वगैरह इनकी कुंडलियां मैं बहुत ज्यादा पता है इसलिए नहीं मानता क्योंकि वो कुंडलियां उन्होंने खुद पोस्ट नहीं की हैं, वो कुंडलियां की हैं।
ठीक है सर, ठीक।
देखो एस्ट्रोलॉजर्स का क्या होता है देवकांत जी, या तो हमारे जैसा हाल होता है कि बिल्कुल बिजी, खाना खाने की भी फुर्सत नहीं है, पढ़ाते पढ़ाते दूध मिल गया तो पी लिया, नहीं तो बैठ गए, ठीक है।
हाँ जी।
या फिर एस्ट्रोलॉजर्स का ऐसा होता है बिल्कुल खाली बैठ के मक्खी मार रहे होते हैं।
हम्म,
तो जो मक्खी मारने वाले होते हैं ना उनके काम होते हैं वो अपने इंट्यूशन बेस पे बना बना के पत्रियां और पोस्ट करते रहते हैं कि लता मंगेशकर की है या अमिताभ बच्चन की है।
ठीक है। तो एक ही पूछना था कि कई बार चलित कुंडली में पूरी हाँ
अब आप, आप समझना, आप समझना, एक, एक हमारे हरियाणा के बहुत सीनियर लेवल के पॉलिटिशियन हैं, उनसे पूजा बेटा मैंने ना अपने डबल एट वाले नंबर से भेजी है कुछ फोटोज, बीस पच्चीस के आसपास है, वो नवीन गोयल जी को भेज दे एक बार, फॉरवर्ड कर दे, उनका दो बार फोन आ चुका है। हमारे हरियाणा के एक पॉलिटिशियन है बहुत सीनियर लेवल के, मैंने कहा जी आपकी कुंडली ना उस पर पड़ी हुई है इंटरनेट पे। तो अंशिका जी उसने मुझे पता है क्या कहा, हेलो,
हाँ जी हाँ जी हाँ जी
उसने मुझे, उसने मुझे ये कहा, बोला सर ना तो मेरी डेट ऑफ बर्थ सही है ना मेरा टाइम ऑफ बर्थ सही है। बोला पत्री किसने बना के डाल दी मुझे तो खुद नहीं पता। बोला मेरी माँ को भी नहीं पता मेरी डेट क्या थी, याद ही नहीं रखा, लिखा ही नहीं कहीं भी। समझ रहे हो आप, लोगों ने उसकी पत्री डाल रखी है।
हाँ जी ठीक है सर। सेकंड क्वेश्चन है सर, चलित कुंडली में कई कुंडलियां बिल्कुल अलग हो जाती हैं, मतलब काफी ग्रह एक इधर से उधर हो जाते हैं सर।
वही बस वही नहीं, कई में हंड्रेड परसेंट चेंज हो जाती है। वही चीजें समझनी चाहिए, वही चीज मैं इसमें समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, और उसी के लिए ये मेरा जो कोर्स होता है ये वाला बहुत जरूरी होता है, क्योंकि उसमें सारी की सारी हिल जाती है, वहां बंदा फेल होता है पूरा पूरा।
हाँ जी सर। ठीक।
वहां पे मैं लोगों को बोलता हूँ, जैसे अभी रुक जाओ हमारे इसमें ना मनदीप जी हैं, मनदीप बागा जी एक बार अनम्यूट करेंगे आप प्लीज?
यस
मनदीप बागा जी, मन, मनदीप बागा जी का ना जब मैंने चार्ट देखा ना देवकांत जी, तो मैंने इनको सबसे पहली चीज ये बोली, मैंने कहा मनदीप बागा जी जितने मर्जी एस्ट्रोलॉजर्स के पास चले गए हो, आपका सही कोई आपको रिजल्ट दे ही नहीं पाएगा।
हाँ जी जी सर जी सर जी।
मनदीप बागा जी बोले बिल्कुल सही कह रहे हो, सारे के सारे प्लेनेट हिले हुए थे। ठीक है, वो कॉन्सेप्ट होता है, इसमें क्या करोगे।
सर एक जो आपने कोऑर्डिनेट्स देखने सिखाए थे सर एस्ट्रो स्टेज में, वो कोऑर्डिनेट्स समझ नहीं आए थोड़े।
वो पूजा जी से बात कर लेना आप एक बार, एस्ट्रोसेज में कहाँ आ रहे हैं वो आपको बता देंगे। और बताओ अंशिका जी।
सर एक ये मांगलिक दोष में आपने कहा था वन फोर सेवन्थ एट्थ और ट्वेल्थ में अगर मंगल होगा तो मांगलिक दोष होगा। कई सर ऐसे कहते हैं कि एज निकल जाए या शनि परिहार कर दे तो उससे वो खत्म हो जाता है, ऐसा कुछ है सर?
देखिए थ्योरेटिकली तो ये चीज मिलती है, बिल्कुल सही बोल रहे हो आप, बट प्रैक्टिकली मैंने वो एज निकलने के बाद भी उसके एडवर्स इफेक्ट देखे हैं।
हाँ जी। ठीक है।
ठीक है,
हाँ जी।
सर एक दान का पूछना था कि मतलब कि
एक ना एक मैंने मैच मेकिंग की डाली हुई है, मैच मेकिंग वाला मैंने डाला हुआ है, वो सुनना, उसमें क्लैरिटी ज़्यादा आ जाएगी।
हाँ जी।
उसमें हम पाँच छः गुण बता रहे हैं, वो मैच कर जाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ठीक है, और बताओ क्या बोल रहे हो, दान क्या है?
सर गिफ्ट या दान वाला जो थोड़ा सा समझ नहीं आया कि अगर कोई प्लेनेट अच्छा है तो लेना नहीं है तो।
अगर कोई प्लेनेट है अच्छा है तो उसका दान देना नहीं है, और कोई प्लेनेट खराब है तो उसका दान लेना नहीं है, सिंपल फंडा।
ठीक है सर, एक ये गोचर चलित और ट्रांजिट और वर्षफल में थोड़ा सा मतलब चलित में कुंडली वो जो उस टाइम थोड़े से हिले हुए वो हो गई, ट्रांजिट में अब जो अब फिलहाल चल रहा है वो हो गया, और गोचर से जो गोचर और ट्रांजिट एक ही सर?
हम्म। हम्म। हाँ, गोचर ट्रांजिट एक ही है। आगे बोलो।
ठीक है sir, okay sir, thank you sir.
जी नितेश जी क्वेश्चन बोलो अपना, थोड़ा सा जल्दी बोलना जी, मेरी दस मिनट में क्लास शुरू हो जाएगी, मुझे किसी भी कंडीशन में लीव करना ही पड़ेगा। नितेश जी प्लीज बोलिए।
जी, हाँ जी, जी, जय माता दी सर। अच्छा, ये क्वेश्चन था जैसे आपने बताया था कि जैसे थर्ड और इलेवेंथ हाउस में अ, अगर कोई नहीं बैठा ग्रह तो येलो बांध सकते हैं हाथ में धागा, बट अ, अगर फॉर एग्जांपल अ, शनि का है उसमें, अगर शनि बैठा हुआ है किसी भी राशि में तो ब्लैक पहन सकते हैं उसमें कि इलेवेंथ हाउस में?
बेटा थर्ड हाउस में, थर्ड हाउस में शनि देवता को नहीं बैठाते हैं, खास करके जब जब आप ग्राउंड फ्लोर से ऊपर रह रहे हो तो वो प्रॉब्लम कर जाते हैं, परेशान कर जाते हैं।
अच्छा,
थर्ड हाउस में वैसे भी शनि देवता को बैठाना अवॉइड करते हैं। ठीक है?
ओके, अगर इलेवेंथ हाउस में हो ऑलरेडी कुंडली में शनिदेव तब ब्लैक नहीं पहन सकते हाथ में?
अरे यार जो थर्ड हाउस ही तो है, जब तू ब्लैक बांधेगा तो थर्ड में आ गया ना, फिर समझ तो सही।
अच्छा, हम्म,
वो थर्ड हाउस होता है, रिस्ट ऑफ योर हैंड, आपके घर की डायरेक्शंस में क्या क्या होना चाहिए वो सब मैटर करता है। आपके हाथ में जो आपने बांधा वो गलत उसमें आ गया।
अच्छा,
ठीक है
ओके ओके, ठीक है। तो ये सर अभी जो कोर्स आप ये जो है ये लाल, ये वैदिक कोर्स है, लाल किताब का कोर्स है?
बेटा, मैंने अभी तो बताया ये क्वेश्चन, आप शायद एग्जिट हो गए थे। ये आप समझ के चलिए, it is complete predictive course, और जितने सारे इवेंट्स हैं उन सारे इवेंट्स को आप डीपली निकालना सीख जाएंगे।
मैं हाँ प्रेडिक्टिव कोर्स, ओके,
ठीक है, इसको ए पार्ट बोलते हैं। बिल्कुल स्क्रैच से शुरू होगा कि एस्ट्रोलॉजी में कहाँ कहाँ चीजें स्क्रैच से होती हैं और वो चीजें हैं। ठीक है, आपके बारे में बात करूं तो it is recommended for you as I have seen your chart and each and everything. ये चार्ट पूरा कोर्स डिटेल होता है। इसमें मैंने बताया जैसे देवकांत जी का था कि आप इसमें वैदिक मिला, मैंने कहा भैया इसमें प्रिडिक्शन निकालना सिखाते हैं विद ऑल मेथड्स। ठीक है,
ठीक है, ओके,
ठीक है बेटा,
ठीक है, thank you.
ठीक है। थोड़ा वीडियो भी सुन लेना जिसको लग रहा है कि थोड़ी चीजें छूट गई है ना, जैसे किसी का नेटवर्क की वजह से हुआ, आज मेरा ही नेटवर्क तंग कर रहा था तो मैं किसी और को क्या बोलूं। देवकांत जी फटाफट बोलो, आपका क्या है?
अनम्यूट करो, अनम्यूट करो।
Sorry sir. Hello sir.
जी।
जी सर, मैं ये पूछ रहा था कि आध्यात्मिक जर्नी कैसी रहेगी, मतलब वो कैसे पता लगा लगा सकता हूँ मैं चार्ट देखकर?
आध्यात्मिक जर्नी जो मैंने बताया ना, कोऑर्डिनेट्स वाला अगर वीडियोस देखें तो उसमें 5959 आ रहा है तो बढ़िया रहेगी, ठीक है।
जी। ओके।
आध्यात्मिक होता है वो बंदा। और भी बहुत सारे मेथड है, बट मैं ईजीएस्ट देखिए जो मैं बता रहा हूँ ना, जो इस पार्ट का भी बता रहा हूँ, ठीक है। मनदीप जी कुछ नहीं है, आप मानिए वो आगे एडवांस लेवल तक है। किसी को बहुत ही ज्यादा करना है कि मेरे को इसमें बहुत डीप करना है, वो A B C D E F जितने मर्जी पार्ट्स हैं वो कर लें, ठीक है। This is a part, this is this is mandatory and it is more than sufficient, ठीक है। इसी में हमने जैसे अभी इन्होंने बोला आध्यात्मिक जर्नी कैसे बताएँ, आध्यात्मिक जर्नी के लिए मैं लाल, लाल किताब या वैदिक कोई भी निकालूँगा तो उसमें बहुत सारे फार्मूले निकालने पड़ेंगे। इसमें सिंपल सा एक नजर में पता चल जाएगा बंदे की आध्यात्मिक जर्नी कैसी है। It is one of the simplest and accurate form of astrology which I am telling a part, ठीक है। You will be capable enough to learn, to predict all events और डीपली आप उसको कर पाएँगे, ठीक है। इसमें मेरी कंडीशन सिर्फ ये रहती है कि आप मुझे हफ्ते में 3 घंटे दो, 1.5 घंटे की क्लास और 1.5 घंटा आप घर पे पढ़ाई करो वीक में, ये मेरी कंडीशन रहती है। इफ अगर आप इतना दे देते हैं तो you will be capable enough to do anything, ठीक है। दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, मैं मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट वीक से हम कर रहे हैं, मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट वीक से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। फीस कोर्स का मैंने बता दिया आप लोगों के लिए, I have given a huge discount, it will be 16,000, but this is valid for today only. आपको जिसको भी करना है पूजा से बात कर लेना, मैंने पूजा का भी नंबर दे दिया था, ठीक है जी। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आपके सारे डाउट्स लिए होंगे। माता रानी आप सब पर कृपा रखे, सब पे अपना आशीर्वाद बनाए रखे। जय माता दी।
जय।